नंद महाराज के जितने भी छोटे बड़े भाई थे, उपनंद गोप, अभिनंद गोप, सनंद गोप, नंदन गोप, दुरानंद, सुनानंद, जितने भी लोग थे, उनकी जो बहन इत्यादि थी वो भी उसमें सम्मिलित हुई थी। यशोदा मैया की जो बहनें थीं, जो कन्हैया की मौसी हैं, वो भी उसमें सम्मिलित होने के लिए आई थीं। उनका नाम था यशोदेवी और यशस्विनी। वो अपने अपने पति चाटू और बाटू के साथ में आई थी। तो जब वहाँ पे नृत्य इत्यादि हो रहा था तो कन्हैया की जितनी भी मौसियाँ थीं, कई और सारी भी थीं, तो वो लोग भी वहाँ पे सुंदर तरीके से नृत्य कर रही थीं, यशस्विनी और यशोदेवी। कृष्ण के मामागण भी आए थे, यशोधर, यशदेव, सुदेव, तीन चार मामा थे, वो भी आए हुए थे। वो भी न्यारे वहाँ पे नृत्य कर रहे थे। जब सभी ब्रजवासी नृत्य कर रहे थे तो वो भी नृत्य कर रहे थे। गोपाल चंपू में एक अद्भुत घटना का वर्णन किया गया है कि जैसे आजकल देखा भी जाता है, जब शादी विवाह का माहौल होता है तो कुछ पक्ष के लोग किसी दूसरे पक्ष के लोगों को पीटते हैं, ऐसा कुछ कहीं कहीं रहता है। तो यहाँ पे भी कुछ ऐसी ही विचित्र घटना हो रही थी कि कृष्ण के जो काका ताऊ इत्यादि थे, वो कृष्ण के जो मामा थे, मतलब जो यशोदा मैया के भाई थे, उनको पीटने का प्रयास कर रहे थे, पकड़ के ऐसे ही हंसी मजाक में घसीट रहे थे, क्योंकि वहाँ पे तो दधिकादा मचा हुआ था, दूध दही की होली हो रही थी। वो लोग अपने ही पिता सुमुख, क्योंकि जो यशोदा मैया के पिता का नाम है सुमुख पाटिला, सुमुख और पाटिला उनकी माता का नाम है, तो अपने पिता के पीछे आकर के छुपने का प्रयास कर रहे थे। लेकिन फिर भी नंद बाबा के जितने भी भाई थे उन्होंने पकड़ के उनको घसीटा और उनको पीटने लगे और हंसी मजाक होने लगा। कहने का मतलब है जो आनंद है वहाँ पे हो रहे थे, कोई बुरा नहीं मान रहा था। तो इस प्रकार से प्रथम दिन का बड़ा ही बृहद उत्सव हुआ। ये है अष्टमी के बाद जो नौमी तिथि आई है, क्योंकि Nandotsava जो हुआ है वो नौमी तिथि को हुआ है। तो नौमी तिथि को बड़ा ही बृहद Nandotsava सम्मिलित हुआ, Nandotsava मनाया गया। जब Nandotsava पूर्ण हुआ सुबह से लेकर दोपहर तक, तो सभी लोग जितने भी ब्रजवासी थे यमुना जी में स्नान करने के लिए फिर से एक बार गए। सभी स्नान करने जाते हैं, वहाँ पे भी खूब उद्दाम मचता है क्योंकि सब परम प्रसन्न थे। तो यमुना जी में उछल कूद करते हैं, उपटन इत्यादि लगाकर स्नान करते हैं। यद्यपि सामान्यतः जो साधक गण हैं उनके लिए सब निषेध रहता है कि जल में उपटन इत्यादि या तेल लगा के स्नान नहीं करना चाहिए, लेकिन वो तो नित्य परिकर हैं।
तो उनके लिए ऐसी कोई बात नहीं है। तो आनंद से वो लोग यमुना स्नान इत्यादि करते हैं और फिर लौट करके आते हैं। संध्या में जब सभी लौट कर आते हैं तो इतने में रोहिणी जी सभी के निमित्त, जितने भी ब्रजवासी थे उनके निमित्त सुंदर रसोई इत्यादि कर, अब दिन भर से उत्सव चल रहा है तो भाई भूख तो लगी आएगी, तो कुछ प्रसाद तो अवश्य होना चाहिए। तो रोहिणी जी ने सभी के निमित्त अपने दास दासियों के साथ में मिलकर के सभी ब्रजवासियों के लिए क्या किया, सुंदर भोजन का निर्माण करवाया, बड़े स्वादिष्ट भोजन का निर्माण कराया। जिस प्रकार से प्रातःकाल या फिर कहें पूर्व पूर्वाह्न और, और प्रातःकाल में जिस प्रकार से उत्सव मनाया गया था, उसी प्रकार से रात्रि में भी दिव्य उत्सव मनाया गया था। क्योंकि उत्सव एक दिन ही नहीं चला, दो तीन दिन तक लगातार चला था। तो रात्रि में भी दिव्य गाजे बाजे के साथ में जितने भी बंदीजन थे, ले मागधा वंश संसिकहा, जितने भी लोग थे, सूत मागध बंदीजन, वो बड़े विस्तार से भगवान की स्तुति कर रहे थे। और वहाँ पे जितने भी वंश, मतलब नंद महाराज और उनके वंशज हैं, उनकी स्तुति की जा रही थी। जब Nandotsava पूरा हुआ संध्या बेला तक, तो उसी बीच में एक विचित्र घटना हुई। वसुदेव जी ने एक दूत को भेजा। वसुदेव जी क्योंकि सब चीज़ों को जानने वाले हैं, वसुदेव जी मथुरा में रहते हैं और उनके भी गुप्तचर हैं, जितने भी राजा होते हैं उनके गुप्तचर होते हैं, तो उनको पता रहता है कि कहाँ क्या हो रहा है। तो कंस के माध्यम से, यानी गुप्तचर के माध्यम से कंस क्या करना चाह रहा है वो उनको पता चल गया था। तो वसुदेव जी ने एक गुप्तचर को भेजा नंद महाराज के पास में कि तुम जाओ, कह के आओ कि तुमने इतना बड़ा उत्सव तो कर लिया है, अब तुम्हें राजा को कर भी दे देना चाहिए, और तुम मेरे पुत्र के बारे में भी थोड़ा पता करके आओ, क्योंकि बलराम जी gokul में ही थे, नंद भवन में ही थे। तो अपने पुत्र की शुभ सूचना के लिए, अपने पुत्र का मंगल जानने के लिए एवं कुछ जानकारी देने के लिए कि क्या मथुरा में हो सकता है, तुम्हें कर दे देना चाहिए, इसलिए वसुदेव जी ने एक दूत को भेजा। दूत भी संध्या मेला में आता है, यमुना पर आता है। यमुना के पास में तो कंस के जितने भी पहरेदार हैं सब बैठे रहते हैं, क्योंकि कोई अगर नौका लेके आता है तो उससे कर इत्यादि वसूलना है, टैक्स लेना है। वह स्नान करने का बहाना बनाता है और डुबकी लगाता है और सीधे डुबकी अंदर ही अंदर, भीतर ही भीतर बहुत दूर जाके निकलता है कि किसी की दृष्टि ना पड़े। क्योंकि प्रदोष काल आ चुका था, संध्या काल आ गया था, तो संध्या काल में वैसे भी नदी नालों में कुछ दिखता तो है नहीं, अंधेरा सा हो जाता है।
इस प्रकार से वह दूत छुपता छुपाता हुआ कहाँ आता है? तैरते तैरते ही पूरी नदी तैरते हुए मथुरा से कहाँ आता है? gokul में आता है, नंद भवन में आता है। जब नंद भवन में नंद बाबा के समक्ष आता है तो उसके वस्त्र गीले हुए थे। उसके वस्त्र इत्यादि आप नदी में तो बहुत सारी, क्योंकि भादों की यमुना है तो बहुत सारे पेड़ पौधे बहुत कुछ आता जाता रहे, तो उसके पेड़ भी, उसके जितने भी वस्त्र थे वो कटफिट गए थे, जीर्ण शीर्ण हो गए थे। जब इस प्रकार से वृक्ष उसके वस्त्र उसके जीर्ण शीर्ण हो गए तो बड़े उससे वो वहाँ पे बैठता है, नंद बाबा को प्रणाम करता है। नंद बाबा भी उससे पहले से ही परिचित है, क्योंकि नंद बाबा और वसुदेव जी तो मिलते रहते, दोनों भाई हैं, एक ही परिवार के लोग हैं, है ना। अभी बताया था ये क्षत्रिय पत्नी से उत्पन्न हुए हैं वसुदेव जी सूरसेन के माध्यम से, और जो वैश्य पत्नी है पर्जन्य जी उनसे उत्पन्न हुए थे, तो पर्जन्य जी से नंद बाबा उत्पन्न हुए थे। तो एक ही कुल है। अगर पूर्व में देखा जाए तो देवमीढ़ जी के माध्यम से दोनों के एक ही पिता है, यानी उनके दादा परदादा जो हैं वो एक ही हैं, है ना, दादाजी हो गए एक प्रकार से। तो दोनों पहले से ही आपस में मिलते रहे। जब वह दूत वसुदेव जी के नंद महाराज के सामने आया तो नंद महाराज पूछते हैं कि भाई तुम तो बड़ी विचित्र दशा लेकर के आए हो, क्या चाहते हो, क्या सूचना लेकर आए हो? तो वह दूत जो मथुरा में घटित हुआ उसको वैसा का वैसा वर्णित कर देता है। दूत बताता है कि किस प्रकार से कंस ने आठवीं कन्या को भी पत्थर में मारने का प्रयास किया। जब नंद महाराज ने ये बात सुनी तो उनका तो हृदय ही फट गया। नंद महाराज कहते हैं कि देखो दूत, तुम्हें, तुमने ये बात मेरे सामने तो कही, लेकिन यशोदा और रोहिणी के सामने ये बात मत कहना, नहीं तो वो इस बात को नहीं समझ पाएंगे। दूत कहता है महाराज आगे तो सुनिए क्या हुआ, क्योंकि पूरी बात उन्होंने सुनी नहीं थी। उन्होंने आधी बात सुनी थी कि कंस ने उस कन्या को हाथ में लिया जो योगमाया थी और उनको पत्थर में मारने का प्रयास किया, लेकिन उससे पहले ही वो हाथ से छूट करके देहम मरम गता कि आकाश में चली गई। जब आकाश में चली गई और वहां पे उन्होंने क्या किया, कंस को बहुत कुछ आदेश दिया। पहले तो आदेश दिया कि दुष्ट कंस तुम्हारा मारने वाला अन्यत्र कहीं जन्म ले चुका है। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें उन्होंने कही। क्या क्या कही ये भागवत में तो वर्णित नहीं है, लेकिन ललित माधव ग्रंथ में जो रूप गोस्वामी पाद ने लिखा एक विशाल नाटक है, उसमें वर्णित है कि क्या क्या कहा। तो वहाँ पे वह अष्टभुजाधारी जो देवी थी, उन्होंने कंस से कहा कि देखो कंस, आज और कल में या कल और परसों में, ऐसी उसको बहलाने के लिए बोल दिया। यद्यपि जो अष्ट शक्तियाँ थीं, राधा, चंद्रावली और जितनी भी सैव्या, पद्मा, ये सब के सब जन्म ले चुकी थीं। जैसे भगवान कृष्ण का जन्म हुआ था तो उसी के समकालीन इनका भी जन्म हो ही चुका था। लेकिन कंस को बहलाने के लिए, जैसे होता है ना, किसी को सही सूचना नहीं देनी है तो हम क्या बोलते हैं, अर्ध सत्य का प्रयोग करते हैं, है ना। जैसे कोई पूछता है आपको मालूम है क्या, बोले हाँ कुछ कुछ मालूम है, तो इसका मतलब मालूम तो है लेकिन हम बताना नहीं चाहते। तो इसी प्रकार से अष्टभुजाधारी जो देवी हैं तो वो कहती हैं कि अद्य स्वः परश्वः, यानी कि कल और परसों में अष्ट महा अष्टभुजाधारी जो देवियां हैं उनका भी क्या हो गया है, जन्म हो चुका है। और उनमें से भी जो दो कन्याएं हैं वो बड़ी ही प्रभावशाली हैं, श्री राधा और श्री चंदावली। जो कोई भी इनसे विवाह करेगा वह महान शक्तिशाली होगा और वो शिवजी को भी जीत सकेगा, क्योंकि वो तो भगवान कृष्ण ही है कि जो शिवजी को भी परास्त कर सकते हैं, और किसी में तो सामर्थ्य है नहीं शिवजी को परास्त करने की। कंस तो दुष्ट बुद्धि का था, उसने योजना बनाई कि, कि होना हो अपनी इन कन्याओं से विवाह कर लो। तो उसने सोचा कि इन कन्याओं को मैं हरण कराता हूँ। तो ये बात इन्होंने इनको नहीं बताई, मतलब ये तो बैकग्राउंड में स्टोरी चल रही है। इन्होंने केवल इतना ही बताया कि अष्टभुजाधारी जो देवी थी उन्होंने इनको आदेश दिया और उन्होंने कहा है कि तुम्हारा मारने वाला कहीं प्रकट हो चुका है, इतना ही बताया। मतलब नंद महाराज को ये मालूम नहीं है कि अष्टभुजाधारी जो कन्या अष्ट महाशक्तियां हैं वो कहीं प्रकट हो चुकी हैं, ये नंद महाराज को मालूम नहीं था, ना ब्रजवासियों को मालूम था। इस विषय में कौन जानता था? पूरा पूरा केवल योगमाया जानती है, अर्थात पौर्णमासी जी जानती हैं। थोड़ा बहुत कंस को मालूम था कि कहीं कहीं जन्म ले चुकी हैं। और भी इनको आदेश दिया, दूत बोलता है कि वसुदेव जी ने आपको संदेश भिजवाया है कि आप आज तत्काल जितना शीघ्र शीघ्र हो सके उतने जल्दी कर दे देना चाहिए। उपनंद गोप भी वहां थे। उपनंद गोप बोलते हैं बिल्कुल ठीक कहा कि अगर हम कर दे देंगे तो जिस प्रकार से कोई दुष्ट का मुंह में अगर कुछ निवाला दे दिया जाता है तो उसका मुंह कैसे शांत हो जाता है, फिर वो कोई और कुछ नहीं कर सकता दुष्टता। इसी प्रकार से हमें भी यहाँ पे दुष्ट कंस को कर दे करके उसका मुख मूंद देना चाहिए, है ना। इस प्रकार से उन्होंने योजना बनाई। जो दूत आया था उसको सुंदर वस्त्र प्रदान किए गए, सूखे वस्त्र प्रदान किए गए और उसको भोजन इत्यादि दिया गया। प्रातःकाल होते ही वो दूत वापस कहाँ चला गया? मथुरा की ओर चला जाता है। अब ये दसवीं तिथि आ गई है, ठीक है ना। नौवीं तिथि, अष्टमी में भगवान का मध्यरात्रि में जन्म हुआ, नौवीं में Nandotsava मनाया गया दिन भर, रात्रि में फिर दूत आता है। प्रातःकाल दूसरे दिन, दसवीं के दिन, फिर से Nandotsava का दूसरा दिन, जो जीव गोस्वामी पाद ने गोपाल चंपू ग्रंथ में इसी प्रकार से वर्णित किया है कि नंदोत्सव का दूसरा दिन। तो जिस प्रकार से पहले दिन, क्योंकि हुआ क्या था, पहले दिन केवल जो महिला वर्ग थी, जो ब्रजवासिनी थी, उनको ही कृष्ण का दर्शन हो पाया था, पुरुष वर्ग को दर्शन नहीं हो पाया था। बहुत कम लोगों को, नंद बाबा और जो नंद भवन के प्रमुख प्रमुख गोप थे उनको ही दर्शन हुआ था। लेकिन ब्रजवासी लोग तो बड़े विचलित थे भाई कृष्ण का दर्शन करने के लिए, तो सभी लालायित थे। तो नंद बाबा ने तो चूंकि बहुत कम ही ब्रजवासियों को आमंत्रित किया था जो एकदम निकटतम थे, लेकिन जिस प्रकार से जब कमल खिलता है तो भौरों को निमंत्रण नहीं देना पड़ता, भौरें अपने आप उसकी तरफ आकर्षित हो जाती हैं, उसकी सुगंध से ही आकर्षित हो जाते हैं। तो भले ही किसी को निमंत्रण दिया है या नहीं, किसी ने परवाह ही नहीं की। सभी लोग कृष्ण का अपलक दर्शन करने के लिए क्या हो जाते हैं, दौड़े हुए नंद भवन की ओर आने लगते हैं। तो आज दूसरे दिन, अर्थात जन्म के दूसरे दिन होने वाले नंदोत्सव के दूसरे दिन, फिर से सभी ब्रजवासियों को, जितने पुरुष वर्ग हैं प्रायः उनको, क्योंकि जितनी महिलाएं थीं जो ब्रजवासिनी थी उनको तो दर्शन प्राप्त हो चुके थे, लेकिन पुरुषों को दर्शन नहीं हुए थे। तो जितने भी दूर दूर के रिश्तेदार थे वो भी वहाँ पे आ चुके थे और उनको भी कृष्ण का दर्शन कराया गया। सभी लोग कृष्ण दर्शन का आनंद करने, आनंद से कृष्ण दर्शन कर रहे थे। कोई एक के ऊपर एक, कोई खड़ा हुआ है कृष्ण आगे सामने है, कोई पीछे आ रहा है, पीछे से उसके ऊपर कंधे पे चढ़ रहा है, कोई बगल से आ रहा है, कोई इधर से आ रहा है। सभी लोग कृष्ण का दर्शन करने के लिए लालायित हैं और जितना दर्शन करते जा रहे हैं उतने ही अघाते नहीं हैं। अब कृष्ण का दर्शन है, कोई सामान्य दर्शन तो है नहीं है। बार बार दर्शन करने की लालसा होती है। कोई आ रहा है नंद भवन की ओर, कोई जा रहा है। जो नंद भवन की ओर आ रहा है वो जिस जो दर्शन कर चुका है उससे पूछता है कि भाई क्या देखा। अब वो कहता है, वो कुछ बोल ही नहीं पाता है। कई कई बार होता है ना कि जब हम कुछ आश्चर्यमय वस्तु, कोई अनिर्वचनीय वस्तु देख लेते हैं तो हमारे फिर वचन स्फुटित नहीं होते हैं, वचन प्रकट नहीं होते हैं। तो ऐसा ही हुआ, कोई कुछ बोल ही नहीं पा रहा है, इतना मंत्रमुग्ध हो गया है, इतना आनंदित हो गया है कन्हैया का दर्शन करके कि उसका कहने का आशय ये है कि अगर हमारे नेत्रों में वाणी होती तो हम उसका वर्णन करते, क्योंकि वाणी अलग वस्तु है, जीवा अलग वस्तु है, नेत्र अलग वस्तु, हम कैसे वर्णन करें। हमारी ये सामर्थ्य नहीं है कि उस सौंदर्य का हम वर्णन कर सकते हैं। सभी लोग दिव्य आनंद तरीके से दर्शन कर रहे हैं। शांडिल्य मुनि इत्यादि भी वहाँ पे दर्शन करने के लिए आए। तो रोहिणी जी कन्हैया को गोद में रखे हुए थी, यशोदा मैया भी वहीं बैठी हुई थी। सब लोग तो जब रोहिणी, जब शांडिल्य मुनि आए तो गुरुजी आए हैं, तो गुरुजी आने पर तो सब खड़े हो जाते हैं।
तो रोहिणी जी खड़ी होने लगी। तो सांडल मुनि ने कहा, नहीं नहीं, आप बैठे रहिए, आपको खड़े होने की आवश्यकता नहीं है बार बार। शांडिल्य मुनि ने भी, क्योंकि कुलगुरु हैं, तो बड़े अच्छे तरीके से स्वस्ति वाचन इत्यादि किया, अक्षत दुबा इन सब का प्रोक्षण किया और मंगल विधान किया। तो बड़े आनंद से वो दिन भी, जैसे पहले दिन Nandotsava हुआ था वैसे ही Nandotsava दूसरे दिन भी हुआ। जैसे आज भी हम ब्रज में देखते हैं, जिस दिन जन्माष्टमी होती है तो उसके कई दिनों तक यहाँ पे जन्माष्टमी का जो उत्सव होता है या Nandotsava होता है वो अलग-अलग घरों में मनाया जाता है। तो यहाँ के प्राचीन ब्रजवासी हैं तो उनके घरों में अगर आप जाएंगे एक दो दिनों में तो वो आपको निश्चित कुछ ना कुछ Nandotsava की बधाई के रूप में देंगे और कुछ मिष्ठान या कुछ भी भोजन होंगे, भोजन पदार्थ वो आपको निश्चित प्रदान करेंगे। तो इस प्रकार से आज भी यह प्रथा, यह कल्चर देखा जाता है, ये सभ्यता है कि लोग अगर एक दूसरे के घर जन्माष्टमी के उपरांत जाते हैं तो Nandotsava की जो बधाई होती है उनको अवश्य ही दी जाती है। तो Nandotsava का जो उत्सव है दो तीन दिन, चार पाँच दिन लगातार चलता रहा। इसी बीच में नंद महाराज बड़े चिंतित हो रहे थे कि कैसे कर दें, क्या दें, क्या नहीं देना चाहिए। तो इसके छठवें दिन, जो कृष्ण का जन्म हुआ था अष्टमी को, तो उसके छठवें दिन क्या करते हैं, ये विचार करते हैं कि आज तो छठी का उत्सव है। छठी का उत्सव में रात्रि का होता है, है ना, छठी सोहले इत्यादि गाए जाते हैं, आज भी ये प्रथा होती है। उस दिन नाना नानी जितने भी होते हैं वो पालने की सामग्री इत्यादि लेके आते हैं। बालक के निमित्त बहुत सारे खेल खिलौने और मामा मामी जो भी रहते हैं, बहुत सारी चीज़ें बालक के या बालिका के निमित्त जो उसका छठी का उत्सव होता है उसमें लाते हैं। तो कन्हैया के निमित्त भी जितने भी ब्रजवासी थे और विशेष रूप से नंद बाबा के जितने भी बंधु बांधवगण या रिश्तेदार थे, वो क्या करते हैं, बहुत सारी सामग्री लाते हैं और पालने इत्यादि की भी सामग्री ले आते हैं। छठी का उत्सव जब वहाँ पे उपस्थित होता है तो नंद बाबा ने विचार किया कि दिन भर तो हम आज व्यस्त नहीं हैं, राजकाज कोई का, काम भी नहीं है, तो हम क्या करते हैं, आज के दिन सुबह के सुबह ही मथुरा की ओर निकल जाते हैं और संध्या तक हम आ जाएंगे और संध्या में फिर जब छठी का उत्सव होगा उसमें सम्मिलित भी हो जाएंगे। तो ऐसा विचार करके उन्होंने बलिष्ठ बलिष्ठ गोपों को क्या किया, gokul की रक्षा करने के लिए नियुक्त किया। gokul की रक्षा करने में एक से एक बलिष्ठ गोप नियुक्त थे। उनके हाथों में नारायण अस्त्र से या फिर नारायण मंत्र से अभिमंत्रित तीर कमान थे, धनुष बाण थे और घूम घूम के वो पूरे gokul की रक्षा कर रहे थे, क्योंकि इनको अंदेशा तो हो ही गया था कि कुछ उत्पात हो सकते हैं, क्योंकि वो दूत आया था, दूत बोल भी गया था कि आपको बहुत अच्छे से बालकों की सुरक्षा करनी चाहिए।
नंद बाबा जब मथुरा के लिए गमन करते हैं, कन्हैया को गोदी में लेते हैं, गमन तो करना चाह रहे हैं, लेकिन कन्हैया को देख देख के बार बार उनके हृदय एकदम द्रवित हो जा रहा है, अभिभूत हो जा रहा है। कन्हैया को देखते हैं, नीचे रखते हैं, थोड़ी दूर निकलते हैं, फिर आके गोदी में लेते हैं, बार बार ऐसा ही चल रहा है। इतने में धाई जो धाड़न रहती है वह उनसे बोलती है, कन्हैया से बोलते हैं कि कन्हैया तुम्हारे बाबा अभी मथुरा जा रहे हैं, तुम्हारी अनुमति चाह रहे हैं। तो कन्हैया भी उसी समय थोड़ा मुस्कुरा देते हैं। नंद बाबा उसी मुस्कान को अपने हृदय में बसा करके मथुरा की ओर गमन कर जाते हैं, क्योंकि जाना तो था भाई। नंद बाबा बीच में मार्ग में सोच रहे हैं कि मैं दुष्ट के पास जा रहा हूँ, कंस के पास जा रहा हूँ, पता नहीं क्या होगा वहाँ पे, हो सकता है लौट के भी ना हो, क्योंकि बहुत दुष्ट था कंस, तो कंस की दुष्टता तो सभी जानते ही थे। तो नंद बाबा तो यही सोच के जा रहे थे कि हो ना हो नारायण ही हमारी रक्षा करेंगे। जब नारायण ने मुझे इतनी वृद्ध अवस्था में पुत्र दिया है तो निश्चित ही वह मेरी रक्षा भी करेंगे। अब यहाँ पे नंद बाबा को अपने प्राण की चिंता नहीं है, उनको आशा क्या है कि मुझे कन्हैया का दर्शन करना है, इसलिए मुझे जीवित रहना है। जो उनमें दीर्घ जीवन की आशा है कि लंबी आयु होनी चाहिए मेरी, वो क्यों, किस लिए है? कि कृष्ण दर्शन की लालसा के लिए, है ना। तो ये केवल ब्रजवासियों में भाव हो सकता है कि कृष्ण की सेवा के लिए वो दीर्घ आयु की कामना कर रहे हैं, क्योंकि अगर हम रहेंगे तभी तो सेवा कर पाएंगे, नहीं तो कैसे कर पाएंगे। नंद बाबा बैलगाड़ियों के साथ में निकलते हैं। बैलगाड़ियों को नौका के माध्यम से पार किया जाता है कि जैसे आप लोग गए होंगे मायापुर इत्यादि, या फिर कई जैसे जहाँ पे कोस्टल एरिया होते हैं, जहाँ पे जल के या फिर नदियाँ होती हैं, तो वहाँ पे एक स्थान से दूसरे जाने के लिए नौकाएं रहती हैं, उस पर गाड़ियाँ भी आ जाती हैं, बैलगाड़ियाँ भी आ जाती हैं, बहुत कुछ आ जाता है। तो पूर्व काल में भी ऐसी ही व्यवस्था थी, है ना। अगर आप जो ग्यारहवां अध्याय अगर देखते हैं srimad bhagavatam का, तो जिससे gokul से जब vrindavan जाते हैं तो वहाँ पे गोपाल चंपू और आनंद vrindavan चंपू दोनों में ही वर्णन आता है कि किस प्रकार से सुंदर सुंदर नौकाओं को उन्होंने जोड़ा और नौकाओं को जोड़ करके एक पुल जैसा बना दिया, और उसी पर पे जितने भी गाड़े थे, जो बैलगाड़ी थे, क्योंकि जब gokul से vrindavan गए थे तो अपने बैलगाड़ियों को भर के ले गए थे। तो जो हमने ग्रंथ संकलित किया है gokul लीला, उसका जो अंतिम अध्याय है कि gokul से vrindavan के लिए प्रस्थान, उसमें बड़े विस्तार से वर्णन किया गया है कि कैसे ब्रजवासी बैलगाड़ियों के माध्यम से अपना सारा सामान गाड़ों के ऊपर लाद करके कहाँ पहुँचते हैं, vrindavan आते हैं। दो महीने vrindavan जो छठी करा स्थान है, इसको सकटी करा बोला गया है शास्त्रों में। सकटी मतलब सकट, जो बैलगाड़ी है, तो सकटी को, सकट को एक चंद्राकार रूप में, अर्धचंद्राकार रूप में वर्णित किया गया। अगर आप वो अध्याय पढ़ेंगे, ग्यारहवां अध्याय srimad bhagavatam का दसम अध्याय का, तो वहाँ पे चक्रवर्ती पाद जी गोस्वामी पाद ने बड़े विस्तार से वर्णन किया है कि किस प्रकार से वहाँ पे अर्धचंद्राकार शकटों को लगाया गया, कांटे की बाड़ी लगाई गई और दो महीने तक एक टेम्परेरी, या फिर कहें उन्होंने, अब क्योंकि भगवान के जितने नित्य पार्षद अगर कहीं जाएंगे या भगवान जाएंगे तो वहाँ पे तो लीला शक्ति अपने आप ही भवनों का निर्माण कर देती हैं। तो जो छकटी करा या फिर कहें जो छठी करा है वर्तमान, और राया है, तो राया में वृषभानु बाबा आकर के रहने लगे थे। जो राया या फिर आजकल राल, जो राया है ना, नहीं दो गांव हैं, एक तो राल है जब हम गोवर्धन जाते हैं, और दूसरा है ये जो vrindavan के जो राया बोलते हैं, जो राया कट बोलते हैं ना, तो दोनों ही स्थान माने जाते हैं कि यहाँ पे आके वृषभानु बाबा रहने लगे थे। क्योंकि जहाँ पे नंद बाबा रहते थे तो नंद बाबा की प्रीति के कारण वृषभानु बाबा भी उनके पास में ही रहते थे। जैसे वहाँ gokul में थे तो gokul के पास में ही रावल है, तो वहाँ पे वृषभानु बाबा रहते थे, तो ये लोग भी आ गए थे। तो हम बात कर रहे थे कि नंद बाबा बैलगाड़ी के माध्यम से कहाँ जाते हैं, मथुरा की ओर प्रस्थान करते हैं। बलिष्ठ बलिष्ठ गोप उनकी तीर कमान लेकर के उनकी बैलगाड़ी की रक्षा भी करते हैं। बहुत सारे बलिष्ठ बलिष्ठ गोपों को gokul की रक्षा के लिए नियुक्त कर जाते हैं और विशेष रूप से अभिनंद गोप, उपनंद गोप और जितने भी बड़े बड़े इनके भाई रहते हैं, बड़े छोटे सभी भाइयों, उनको क्या करते हैं, ब्रज की रक्षा के लिए या फिर कहें gokul की रक्षा के लिए नियुक्त कर जाते हैं। अब इधर जो पूतना है, अब पूतना के दृश्य को देखते हैं कि पूतना ने अभी तक क्या-क्या कर लिया है। क्योंकि जिस दिन अष्टभुजाधारी वह देवी प्रकट हुई थी कंस के सामने, उसी रात्रि में कंस जान गया था कि मेरा मारने वाला कहीं ना कहीं प्रकट हो चुका है। तो उसके दूसरे दिन जब यहाँ पे ब्रज में Nandotsava मनाया जा रहा था, Nandotsava का प्रथम दिन था, उसी दिन कंस ने अपने जितने भी सभासद थे उनके साथ में गोष्ठी की, एक मीटिंग की, और उस गोष्ठी में उसने निर्णय किया कि कौन हमारे शत्रु को मार सकता है और हमारे शत्रु को मारने के लिए क्या-क्या करना चाहिए। तो वो तो सब खलों की मीटिंग थी, जितने भी थे दुष्ट थे सब, तो उनमें दुष्टता की तो कोई कमी नहीं थी, दुष्ट विचार उनमें आ ही रहे थे। किसी ने कहा कि एक काम करते हैं कि आपका जो शत्रु होगा अधिक से अधिक दस दिन का हुआ होगा, इससे अधिक तो हुआ नहीं होगा, क्योंकि अभी जैसे देवी ने बताया कि आपका जन्म ले चुका है तो अभी ही लिया होगा। तो हम एक काम करते हैं, पृथ्वी पे जितने भी शिशु हुए हैं उन सभी को ही मार देते हैं। हम प्रारंभ करते हैं हम कहाँ से, मथुरा से ही, मथुरा प्रांत से ही जो ब्रज है यहाँ से ही प्रारंभ करते हैं और सभी शिशुओं को मार देते हैं। कंस को बड़ा अच्छा लगा ये विचार, बोले हाँ ऐसे ही करो। कंस ने कहा, कौन करेगा ये? तो सबसे पहले पूतना ने हाथ उठाया कि मैं करूंगी। पूतना बाल घातनी है ना, पूतना एक जाति होती है, राक्षसी की एक जाति होती है। तो रुधिराशिनः, उसको बच्चों का खून पीना बड़ा अच्छा लगता था। रुधिराशिनः बालघातनी, बालकों को मारना उसको बड़ा अच्छा लगता था। जिघांसया, भगवान को और जितने भी बालक थे ब्रजवासी बालक, उनको मारने की इच्छा से वहां पे वो आई हुई थी। जब पूतना वहां पे आती है, कंस के कारागार में आती है, कंस की सभा में आती है, तो सभी लोग बड़े उसके भयानक रूप को देख के वो दुष्ट राक्षस भी डर जाते हैं। उसका वर्णन जीव गोस्वामी पाद ने बड़ा विहंगम रूप से किया हुआ है कि उसकी जो आंखों की जो आईब्रो थी उसमें से भी सांप लटक रहे थे, मतलब वो इतना भयंकर उसका रूप था। उसके जो मुख था उसके मुख से छोटे-छोटे जो शिशु थे उनके मुंड लटक रहे थे। मतलब बड़ा ही, मतलब आज मतलब जो आपने कृष्णा बुक इत्यादि में जो फोटो देखा है पूतना का, वो तो बड़ा स्वच्छ फोटो है, वास्तविक रूप उसका कोई वर्णन कर नहीं सकता वास्तव में। <laughs> तो हम लोग जब अपनी ग्रंथ में जब फोटो सिलेक्शन कर रहे थे कि भाई पूतना का फोटो बीबीटी वाला रखा जाए या नहीं रखा जाए, तो हमने निर्णय लिया कि नहीं रखना चाहिए, क्योंकि जो शास्त्रों में वर्णन है वैसा तो वो दिख ही नहीं रही है, क्योंकि बहुत बड़ा आकार था। अब कृष्ण उसमें इतने दिख रहे हैं और वो इतनी दिख रहे थे, ऐसा तो था नहीं, कृष्ण तो उसमें बहुत छोटे से थे। तो कुल मिला के ऐसा कोई फोटो है ही नहीं कि जो वास्तव में पूतना का जो स्वरूप था उसका वर्णन किया जा सके। तो पूतना बड़ी भयानक थी, उसके मुख से बड़ी दुर्गंध आ रही थी, उसका पूरा शरीर स्त्री जैसा ही था, लेकिन एक रास-, राक्षसी जैसे होती है उस प्रकार से उसने अब स्वरूप बना, बनाया हुआ था। सभी लोग उसके भयानक रूप को देखकर एकदम डर गए। मतलब जो खल थे, जो दुष्ट असुर सभा थी, वो भी उसको देख के डर गए, तो सामान्य मनुष्य डर जाए उसकी क्या बात है। कंस ने देखा कि पूतना निश्चित ही मेरा काम कर लेगी। कंस ने सबसे पहले आदेश दिया कि देखो बालकों को तो तुम बाद में मारना, सबसे पहले जो अष्ट शक्तियां हैं उनका तुम हरण करके लाओ, क्योंकि मैं उनको अपने कब्जे में पहले रख लूंगा, मैं अपने कस्टडी में रख लेता हूं, बाद में जब वो बड़े हो जाएंगे उनसे विवाह करूंगा। कंस के कहने पे पूतना सबसे पहले कहाँ जाती है? विंध्याचल के राज्य में जाती है। विंध्याचल में ये ललित माधव में ये सारी कथा वर्णित है। अगर आप ललित माधव ग्रंथ पढ़ेंगे तो वहाँ पे ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। वैसे हमने भी अपने ग्रंथ में इसको पूरा संकलित किया हुआ है, तो वहाँ पे भी आपको ये कथा प्राप्त हो जाएगी। तो जब पूतना उड़ करके कहाँ जाती है? विंध्याचल के पास में जाती है।
विंध्याचल महाराज के बारे में थोड़ी बात जान लेनी चाहिए। विंध्याचल महाराज पर्वत हैं, जैसे हिमालय पर्वत हैं ऐसे ही विंध्याचल भी पर्वत हैं। तो पर्वत भी हैं और मनुष्य भी हैं, है ना। मतलब क्योंकि जैसे गंगा देवी हैं तो गंगा देवी मतलब गंगा के रूप में भी हैं, नदी के रूप में भी हैं, और उनका एक व्यक्तिगत स्वरूप भी है। जैसे कोई भी वस्तु होती है तो उसके तीन स्वरूप होते हैं, आदिदैविक, आदि भौतिक और आध्यात्मिक। जैसे यमुना जी हैं तो यमुना जी का एक आध्यात्मिक स्वरूप है, जैसे वो कृपामयी हैं, करुणामयी हैं, कृपा शक्ति के रूप में है कि जो, या फिर लीला शक्ति के रूप में भी कुछ लोग कहते हैं, तो ये यमुना जी का स्वरूप है। एक यमुना है जो बहती हैं, तो ये आदि भौतिक उनका स्वरूप है। और एक आदि दैविक स्वरूप है। आदि दैविक स्वरूप में जैसे जो कालिंदी स्वरूप में है वो जिनसे भगवान का विवाह हुआ, तो वह उनका आदि दैविक स्वरूप है। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पे भी समझ लेना चाहिए, जो विंध्याचल हैं, एक तो वो पर्वत रूप से भी हैं और एक मनुष्य रूप से भी आदि दैविक रूप से हैं। तो विंध्याचल ने देखा कि जो हिमालय हैं, तो हिमालय की पुत्री पार्वती का विवाह किससे हुआ है? शिव जी से हुआ है। उनके हृदय में ईर्ष्या आ गई कि अरे, जब हिमालय की पुत्री का विवाह शिव जी से हुआ है तो हमारी पुत्रियों का विवाह भी किससे होना चाहिए? शिव जी से भी बड़े लोगों से होना चाहिए। तो सबसे पहले तो उसने विंध्याचल ने तपस्या की ब्रह्मा जी की, किस लिए? पुत्रियों को प्राप्त करने की, कि हमारे यहाँ पे दो सुंदर पुत्री होनी चाहिए जो पार्वती जी से भी सुंदर हो। तो अब पार्वती से सुंदर कौन हो सकता है, है ना? तो केवल लक्ष्मी ही हो सकती हैं कि जो पार्वती जी से सुंदर हो, और तो कोई है नहीं सृष्टि में, क्योंकि वो तो स्वयं देवी हैं, दुर्गा देवी हैं, है ना। तो उनकी उनसे ज़्यादा सुंदर कोई होगा नहीं। तो ब्रह्मा जी ने योजना बनाई। तो जब यहाँ पर ब्रज में वृषभानु बाबा और कीर्तिदा मैया के यहाँ पे जब राधा रानी गर्भ में आ चुकी थी, तो यद्यपि जो राधा रानी है ये वृषभानु बाबा और कीर्तिदा मैया की औरस पुत्री हैं, जैसे कृष्ण नंद बाबा यशोदा मैया के औरस पुत्र हैं, मतलब उनके ही आत्मज हैं। इसी प्रकार से वृषभानु बाबा और कीर्तिदा मैया की राधा रानी औरस पुत्री हैं, उनके ही आत्मजा हैं, उनकी ही पुत्री हैं। लेकिन लीला संवर्धन के लिए यहाँ पे ऐसा दिखाया गया, जिस प्रकार से बलराम जी का आकर्षण किया गया था, बलराम जी का आकर्षण करके क्या किया गया था कि देवकी के गर्भ से रोहिणी के गर्भ में स्थानांतरित कर दिया गया था। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पे भी ऐसे ही हुआ कि जो वृषभानु बाबा की पुत्री हैं, जो कीर्तिदा मैया के गर्भ में है राधा रानी, उनको क्या कर दिया गया? स्थानांतरित कर दिया गया। कहाँ कर दिया गया? विंध्याचल की पत्नी के गर्भ में।
जब उनका जन्म हुआ उसी समय पूतना वहां पे पहुंच गई उनका हरण करने के लिए, क्योंकि उनका जन्म कृष्ण का जन्म समानांतर ही है, एक ही समय का है लगभग। तो यद्यपि जो जन्मोत्सव मनाया जाता है, राधा रानी का जो प्राकट उत्सव मनाया जाता है, वो प्रकट होने के अनुसार मनाया जाता है कि मतलब जब वह जिस तिथि में वृषभानु बाबा को एक कमल के ऊपर प्राप्त हुई, तो उस तिथि जैसे कि राधा कुंड का प्राकट उत्सव मनाया जाता है, तो एक प्राकट उत्सव है, एक जीर्णोद्धार उत्सव होता है उसका। जैसे अभी कार्तिक में आता है ना वो बहुलाष्टमी क्या है कि उस दिन स्नान होता है, तो वो राधा कुंड का प्राकट उत्सव नहीं है। वो क्या है, वो जब रघुनाथ दास गोस्वामी पाद वहाँ विराजमान थे 500 वर्ष पूर्व, तो उन्होंने जीर्णोद्धार कराया था उसका। क्योंकि जब महाप्रभु आए थे, आप लोगों ने सुना होगा चैतन्य चरितामृत में कि वहाँ पे तो पोखर थे केवल, वहाँ पे तो कोई कुंड वुंड नहीं था। वहाँ पे वर्णन भी आता है कि जो आसपास किसान लोग थे वो चैतन्य महाप्रभु के स्नान को देख करके धान उग रहे थे, उसी में चैतन्य महाप्रभु स्नान करने लगे, क्योंकि चैतन्य महाप्रभु तो जानते हैं कि ये राधा कुंड श्याम कुंड है। तो वो लोग हंसते हैं कि अरे ये सन्यासी यहाँ क्यों स्नान कर रहा है पोखरों में। तो फिर रघुनाथ दास गोस्वामी पाद ने कुछ राजाओं से कह करके कुंडों का सुंदर निर्माण कराया था। तो उस तिथि में कुंड का निर्माण हुआ, तो वो वहां से फिर उत्सव चालू हुआ जो बहुलाष्टमी का। लेकिन जो प्राकट्य हुआ है, मतलब जिस दिन भगवान ने पाद प्रहार किया था और अरिष्टासुर का वध किया था, क्योंकि शास्त्रों में बताया गया, अगर आप जीव गोस्वामी पाद का टीका देखें दसम स्कंद का तैंतालीसवां अध्याय, तो उसके अनुसार अरिष्टासुर का वध है वो तो चैत्र मास में आता है। चैत्र मास का जो शुक्ल पक्ष है उसकी तिथि में कुछ आता है, तो यानी राधा कुंड का जो प्राकट्य है वो उस तिथि में कुछ हुआ है। तो ये ऐसी तिथियां होती रहती हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। मतलब प्रकट होने की अलग तिथि होती है और जन्म लेने की या फिर उसके नव निर्माण की तिथि कुछ अलग हो जाती है। तो जन सामान्य में कई कई बार नव निर्माण की जो तिथि है वो अधिक प्रचलित हो जाती है और जो प्राकट्य की तिथि है वो लुप्त ही हो जाती है, ऐसा भी कई बार हो जाता है। तो कोई बात नहीं, राधा कुंड में तो कभी भी स्नान करो, परमानंद की बात है। तो जब यह जाती है पूतना, जब बालिकाओं का हरण करने के लिए जाती है, तो विंध्याचल की पुत्री उत्पन्न हो चुकी थी, राधा रानी उत्पन्न हो चुकी थी, और उनका हरण करके वो जैसे जाने लगती है तो विंध्याचल को पता चल गया कि हमारी पुत्रियों का तो हरण हो चुका है। तो उन्होंने ब्राह्मणों के माध्यम से राक्षस मारण मंत्र का प्रयोग किया कि जिससे राक्षसों को मारा जा सकता है। जैसे उन्होंने मंत्रों का प्रयोग किया, पूतना डर गई और पूतना ने जैसे थोड़ी दूर ही उड़ पाई थी, और क्योंकि पूतना तो बहुत बड़ी थी, आप जानते ही हैं पूतना का कितना विशाल देह है, भागवतम में भी वर्णन किया गया है, छः मील का था, है ना, तो करीब बारह किलोमीटर में उसका देह फैला हुआ था, ऐसा वर्णन आया हुआ है।
तो इस प्रकार से तो छः मील के छः कोस का वर्णन है, कुछ छः कोस का है शायद, है ना। तो छः कोस का था तो मतलब अठारह किलोमीटर समझ लीजिए कुछ, है ना। तो इतना बड़ा उसका देह था, तो वो थोड़ी भी अगर उड़ गई होगी तो कितने दूर पहुंच गई होगी, है ना। तो लगभग जब वो उड़ी तो मारण मंत्र का प्रयोग किया भी गया, लेकिन उसके हाथ से, क्योंकि उसके पहले वो अन्य सारी कन्याओं का भी हरण करके ले आई थी। अंत में उसने क्या किया था, राधा रानी और चंद्रावली का हरण किया था। बाकी इससे पहले वो जो छह कन्याएं थी, जो सैव्या और अन्य जो कन्याएं हैं, मतलब जो राधा रानी के साथ में अष्ट यूथेश्वरियां हैं, कि सैव्या इत्यादि हैं, पद्मा हैं और लक्ष्मणा और जितनी भी ब्रज की देवियां हैं, या फिर कहें जो अष्ट सखियां हैं राधा रानी की, वो सब भी उसने छह कन्याओं का हरण कर लिया था। अंत में उन्होंने राधा रानी और चंद्रावली जी का हरण किया। जब हरण कर लिया तो भागने लगी। जब वो भागने लगी तो सारी की सारी कन्याएं उसके हाथ से छूट गईं। अलग अलग स्थानों पे वो कन्याएं गिरी। और जैसे कहा गया है कि जो कुंडनपुर के राजा हैं, विदर्भ के राजा, जिनकी रुक्मणी जी कन्या थी, तो उनके हाथ में गिरी कौन? चंद्रावली जी। बाद में ऐसा बताया गया है, ललित माधव में रूप गोस्वामी पाद ने ऐसा वर्णन किया कि जो ऋक्षराज जामंत हैं वह उस कन्या को लेकर के, क्योंकि उनको पौर्णमासी जी ने प्रेरणा दी कि चंद्रावली जी को तो अभी ब्रज में होना चाहिए, उनकी लीला ब्रज में है, तो आप एक काम करिए, कुंडनपुर के जो राजा हैं, विदर्भ देश के राजा भीष्मक, उनसे आप क्या करिए, उस कन्या को ब्रज में ले आइए। तो इनके माध्यम से जो जामंत जी हैं उनके माध्यम से कहाँ पे आते हैं, यहाँ ब्रज में आती हैं। तो फिर चंद्रावली जी को जो चंद्रभानु जी, जो वृषभानु बाबा के ही भाई हैं, उनको दे दी जाती हैं, क्योंकि उनकी भी कोई कन्या नहीं थी। इतने में राधा रानी जो रहती हैं वो हाथ से गिरती हैं, किसके? पूतना के हाथ से गिरती हैं और एक कमल पे आके विराजमान हो जाती हैं। तो जो अष्टमी आगे आने वाली जो अष्टमी है, जन्माष्टमी के आगे जो अष्टमी आती है, तो उसी तिथि में जब वृषभानु बाबा स्नान करने के लिए जाते हैं तो यमुना में उनको प्राप्त होती हैं। तो पौर्णमासी जी उनको अपने हाथों से उठा करके देती हैं और कहती हैं कि लीजिए, ये आपकी पुत्री है। तो वृषभानु बाबा को उनकी ही पुत्री किसी दूसरे माध्यम से, पौर्णमासी जी के माध्यम से उनको पुनः प्राप्त हो जाती है। तो इस प्रकार से पूतना ने बड़ा, मतलब जो लीला संवर्धन है वो पूतना के द्वारा बहुत सारे कार्य किए गए हैं। <laughs> मतलब ठाकुर जी तो किसी से भी कर, कुछ भी करा सकते हैं। तो जितनी भी कन्याएं जो बाहर बाहर जन्मी थी, जो भगवान के नित्य प्रेयसी हैं, जो नित्य सखियां हैं, तो उनको ब्रज में लाने का कार्य किसने किया? पूतना ने ही किया। तो पूतना ने बहुत सारे कार्य किए हैं, ठीक है ना।
जब पूतना के ऊपर राक्षस मारण का मंत्र किया गया, प्रयोग किया गया, दूसरे दिन की ही बात है ये, पूतना तो बहुत डर गई। अब पूतना अन्य बालकों को मारने के लिए नहीं जाने की तैयारी नहीं थी, लेकिन कंस के आग्रह करने पर कंस ने बहुत मनोहार किया कि भाई थोड़ा प्रयास करो, तुम ही हो जो हमारा कुछ कर सकती हो। तो फिर से पूतना दल बल के साथ में या फिर कहें अपनी शक्ति को जुटा करके क्या करती है, ब्रज की ओर गमन करती है, मथुरा की ओर गमन करती है। मथुरा में तो थे ही, मतलब ब्रज की ओर जहाँ पे कृष्ण है वहाँ पे। तो अब जो srimad bhagavatam का जो छठा अध्याय है, जिसमें पूतना कैसे आती है और किस प्रकार से बालकों को वध करती है, वो कथा का प्रारंभ होता है। तो मतलब इसके पहले ये सारी कथा आपको जानना चाहिए, क्योंकि इस कथा के माध्यम से ही आपको पता चलेगा कि वास्तव में जो राधा रानी इत्यादि जो शक्तियां हैं वो कैसे ब्रज में आई और उनका जन्म कैसे हुआ, क्योंकि ये सिद्धांत प्रायः समझ में नहीं आता है कि कहाँ से प्रकट हुई हैं। तो आचार्य पाद श्री रूप गोस्वामी पाद ने ललित माधव में बड़े विस्तार से बताया है। तो आपको पूरा ग्रंथ पढ़ने की जरूरत नहीं है। ललित माधव का अगर आप प्रथम अध्याय ही पढ़ेंगे तो उसमें आपको सारा सार मिल जाएगा, है ना। पूरा ग्रंथ पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, प्रथम अध्याय में ही सारी बातें लिखी हुई हैं। इधर जब नंद बाबा मथुरा पहुंच चुके होते हैं, मथुरा में कंस के जितने भी सेवक रहते हैं उनको राज्य कर दे देते हैं। कर देने के बाद स्वयं कंस से भी नंद बाबा मिलते हैं और नंद बाबा कंस से कहते हैं कि देखो हम तो आपकी तरफ ही हैं, हमें आप से अपना शत्रु मत समझिए, अपना मित्र ही समझिए। तो ये राजनीति कहती भी है कि राजा से हमेशा बना के रहना चाहिए, क्योंकि अगर हम राजा के द्रोही हो जाएंगे तो राजा कुछ भी कर सकता है। तो नंद बाबा और जितने भी लोग थे सब कंस के अधीन थे। तो नंद बाबा ने विशेष रूप से अपने आप को उनकी तरफ ही दिखाया, कंस की तरफ ही दिखाया। फिर जब प्रदोष काल या फिर कहें कि संध्या बेला आई तो वसुदेव जी ने पहले ही खबर करवा दी थी कि नंद बाबा आप मुझसे मिलने मत आना, मैं अंधेरा उजेला देख करके आपके पास स्वयं ही मिलने के लिए आ जाऊंगा। तो नंद बाबा वापस अपने गाड़े की तरफ आते हैं और वसुदेव जी की प्रतीक्षा करते हैं। वसुदेव जी की जब प्रतीक्षा करते रहते हैं तो वसुदेव जी एक सेवक के माध्यम से, एक सेवक के साथ ही उनसे मिलने के लिए आते हैं। वसुदेव जी जैसे ही नंद महाराज के पास आए, दोनों भाई आनंद से गले लग के मिल रहे हैं, कोई किसी को प्रणाम नहीं कर रहा है। क्यों? क्योंकि वसुदेव जी जाति के आधार पर बड़े हैं, क्षत्रिय हैं, और नंद बाबा उम्र में बड़े हैं, क्योंकि नंद बाबा की आयु अधिक है, है ना। और दूसरी बात यह है कि जहाँ पर प्रीति होती है वहाँ पे ये दंडवत प्रणाम इत्यादि नहीं होता, सीधे क्या करते हैं, गले इत्यादि लगते हैं, है ना। जैसे कोई दो मित्र मिलते हैं तो कैसे गले लग के मिलते हैं, इसी प्रकार से दोनों भाइयों में बड़ी मित्रता है, तो इसलिए कि दोनों लोग क्या कर रहे हैं, बड़े आनंद के साथ मिलते हैं। सबसे पहले नंद बाबा बोलते हैं कि वसुदेव जी, आपके साथ में तो बहुत बुरा हुआ, आपके छह पुत्र कंस के द्वारा मार दिए गए, सातवां पुत्र था वह तो क्षीण हो गया, मतलब लोगों को तो यही लगा कि उसका गर्भपात हो गया है, यद्यपि उनका संकर्षण हुआ था, है ना, क्योंकि देवकी के गर्भ से रोहिणी जी के गर्भ में आ गए थे। और जो अष्टमी जो कन्या हुई थी वह तो देह अम्बरम गतः, वो तो कहा नहीं, वो तो उड़ी गई आकाश में। हमें बड़ा दुख हो रहा है कि आपके एक भी पुत्र नहीं बचा। तो इस प्रकार से ये बड़े दुखी हो रहे थे। यद्यपि उनके पुत्र तो थे, ऐसा नहीं कि जैसे वो जानते हैं कि रोहिणी जी का पुत्र हो चुका है तो वो उनका अपना पुत्र मान ही रहे थे, मतलब उनके ही पुत्र थे वसुदेव जी के, और उनके अन्य रानियां भी थी, अठारह रानियां थी उनकी। तो अठारह रानियों में भी अन्य अन्य पुत्रों की उत्पत्ति हो चुकी थी। तो इस प्रकार से आपस में वार्तालाप करते हैं। इधर वसुदेव जी भी बोलते हैं कि अब जो होना था सो हो गया, जो हयो सो भयो, अब उसकी क्या चिंता करना। अब वसुदेव जी बोलते हैं लेकिन आप तो बड़े भाग्यशाली हैं कि आप प्रवयस होकर के भी, आपकी इतनी अवस्था हो गई थी लेकिन फिर भी आपको पुत्र की प्राप्ति हुई है, ये बड़े सौभाग्य की बात है। वसुदेव जी अब निश्चिंत हो चुके थे। वसुदेव जी को एक चिंता सता रही थी। क्या चिंता ये सता रही थी कि कहीं मैं अपनी अपने पुत्र को जब नंद के यहाँ पर रखने गया था तो कहीं किसी को पता तो नहीं चल गया कि मैं अपने पुत्र को रख गया हूँ और उनकी पुत्री को ले आया हूँ। तो जब नंद बाबा ने इस प्रकार की वार्ताएं की कि हमारा पुत्र अच्छा है, आपकी तो पुत्री पता नहीं क्या हो गई, तो फिर इनको चिंता जो इनको लग रही थी कि कहीं नंद बाबा को कानो खान या कहीं से खबर तो नहीं लग गई कि मैं अपने बच्चे को तो वहाँ रखाया और तुम्हारी बालिका को ले आया हूँ। तो जब वसुदेव जी निश्चिंत हो गए तो उन्होंने कहा कि देखो अब आपको यहाँ पे बिल्कुल नहीं रुकना चाहिए। करो वे वार्षिको दत्ता, आपने वार्षिक कर तो कंस को दे ही दिया है, राज्ञ दृष्टा वयम छवा, और आपने हमें भी दर्शन कर ही लिए, हम आपस में मिल ही लिए हैं। ना स्थेयम बहुतिथम, अब आपको अधिक यहाँ पे नहीं रुकना चाहिए। क्यों? नंद बाबा पूछते क्यों नहीं रुके भाई, आपसे इतने दिनों के बाद मिल रहे हैं, थोड़े तो कुछ दो चार बातें हो जानी चाहिए। बोले नहीं, संति उत्पातश्च गोकुले, हो ना हो गोकुल में बहुत कुछ उत्पात हो रहे हैं। जब वसुदेव जी के मुख से नंद बाबा ने सोचा गोकुल में उत्पात हो रहे हैं, तो तुरंत ही उठे और अपने गाड़ाओं को लेकर, जो बैलगाड़ी है उनको लेकर के गोकुल की ओर प्रस्थान कर गए। मार्ग में बड़े चिंतित हो रहे हैं कि वसुदेव जी तो बड़े विद्वान व्यक्ति हैं, निश्चित अगर उन्होंने कुछ कहा है तो कुछ ना कुछ होने वाला होगा। वसुदेव जी अपने सेवक, नंद बाबा अपने सेवकों के साथ में गोकुल के लिए प्रस्थान कर जाते हैं। इधर पूतना भी उसी समय में संध्या बेला में क्या करती है, क्योंकि सुबह निकल चुकी थी और पूरे ब्रज के शिशुओं को मारती हुई जा रही थी।
लेकिन एक अच्छी बात थी क्या, योग माया ने पूतना को ऐसा आंधरा कर दिया, ऐसा अंधा कर दिया था कि जो कृष्ण के सखा थे या फिर जो कृष्ण भक्त थे, क्योंकि मथुरा में भी दो प्रकार के लोग थे, कुछ तो कंस के अनुगत होने वाले थे, बहुत सारे ऐसे सेवक थे जो कंस के अनुगत थे, जो कंस के अनुचर थे, तो उनके यहाँ भी पुत्रों की उत्पत्ति हुई थी उसी समय, बहुत सारे लोगों की हुई होगी। तो उनके पुत्रों को तो वो मार रही थी, क्योंकि उन्होंने तो आदेश दिया था कि मथुरा में जितने भी बच्चे अभी जन्मे हैं उन सभी को आप खत्म कर दो। तो पूतना तो खत्म कर तो जब और जब कृष्ण भक्तों को देखने की बारी आती थी तो योग माया पर्दा डाल देती थी और पूतना को कृष्ण भक्त अर्थात कृष्ण के जो आगामी सखा हैं, जो सखा बनेंगे, उनको वो देख ही नहीं पा रही थी। तो अर्थात पूतना ने किसका नाश किया? जो कंस के अनुचरों के जो पुत्र थे उनका ही केवल नाश किया। जो भगवान के सखा थे या फिर जो नंद बाबा से प्रीति रखने वाले जन थे, उनके शिशुओं को वह चोट-फोट नहीं पहुंचा पाई। चक्रवर्तीपाद ने अपनी टीकाओं में वर्णन किया है। फिर जब परीक्षित महाराज ने इस प्रकार से एकदम जब इन्होंने कहा सुखदेव गोस्वामी ने कि ये तो बड़ी दुष्टा थी, कंसेन प्रहिता घोरा पूतना बालघातनी शिशु शशार निगंधंती पुर ग्राम ब्रजादिशु। पुर, ग्राम और ब्रज तीन अलग चीजें। पुर यानी मथुरापुरी, जो बड़े नगर होते हैं उनको पुर कहते हैं। ग्राम जहाँ पे बहुत अधिक लोग रहते हैं, ग्राम जैसा होता है। ब्रज कहलाता है जहाँ पे गोप इत्यादि रहते हैं, अहिर बंधु रहते हैं, गाय पालन करने में उनको ब्रज कहते हैं। तो पूतना इन सभी से होती हुई जा रही थी और बाल घातनी, जो छोटे-छोटे बालक थे उनको मार रही थी। लेकिन किन बालकों को मार रही थी? जो असुर स्वभाव के थे, कंस के अनुगत थे, उनके ही शिशुओं को मार रही थी, भक्तों को नहीं मार रही थी। जब परीक्षित ये बात सुनकर डर गए तो सुखदेव गोस्वामी ने कहा कि परीक्षित डरने की बात नहीं है। ना यत्र श्रवणादीनि रक्षोघ्नानि स्वकर्मसु। पूतना उन्हीं के ऊपर ही प्रभाव डाल सकती थी जो भगवान के भक्त नहीं हैं। कुर्वन्ति सात्वताम भरतो या तो धानस्य तत्र है। जहां पे भगवान के कथा कीर्तन, नाम संकीर्तन इत्यादि नहीं होता है, वहीं पे क्या होता है? वहीं पे केवल पूतना इत्यादि या डाकनी जो पिशाचिनी है वो अपना प्रभाव दिखा सकती हैं। अन्य जगह वो अपना प्रभाव नहीं दिखा, यानी जहाँ पे कथा कीर्तन हो रहा है वहाँ पे तो प्रभाव दिखा नहीं पाएंगे। जहाँ पे कथा कीर्तन नहीं होता है, भगवान का नाम नहीं लिया जाता है, जहाँ पे भक्त नहीं होते हैं, वहीं पे ये प्रभाव दिखा सकती है।
तब जाके परीक्षित महाराज को थोड़ा चैन आया कि चलो भाई अच्छी बात है, क्योंकि जहाँ पे साक्षात हरि हैं तो वहाँ तो हरि कीर्तन तो होगा ही, है ना। जब हरि कीर्तन जहाँ होता है तो वहाँ पे जब भूत पिशाच नहीं आ सकते, तो जहाँ पे साक्षात हरि, साक्षात कृष्ण विराजमान है, वहाँ पे भूत पिशाच कैसे आ सकते हैं। तो कोई प्रश्न कर सकता है कि फिर पूतना ब्रज में आई क्यों भाई? आई तो है, ऐसा तो है कि नहीं आई। <laughs> gokul में आई भी थी, कृष्ण का हरण भी कर ली गई थी। तो मूल कारण क्या है इसका, क्यों हरण कर ले गई? तो आचार्यों ने, चक्रवर्ती पाद ने यहाँ पे बताया है, तो यहाँ पे विशेष कारण है यशोदा मैया के प्रेम को वर्धन करने के लिए, है ना। जैसे कहा भी जाता है कि ना संयोग ना संयोग बिना पुष्टिम वर्धने, कि जब तक वियोग नहीं होता है जब तक संयोग का आनंद नहीं आता है। कभी कभी बिछुड़ जाते हैं, जैसे रोज जिनसे मिलते हैं एक ही साथ रहते हैं तो फिर वो व्यक्ति सामान्य हो जाता है, लेकिन एक दो महीने के बाद मिलते हैं तो व्यक्ति विशेष हो जाता है। तो यशोदा मैया में और अधिक प्रेम की वृद्धि करने के लिए कृष्ण को कुछ समय के लिए, कुछ ही क्षणों के लिए, क्योंकि पूतना हरण करके ले गई थी, कुछ ही समय में गोपियां दौड़ करके जाती हैं और कृष्ण को वापस ले आती हैं। तो लेकिन इस बीच में जो यशोदा मैया में प्रेम की जो वृद्धि हुई वो कुछ अलग ही थी, अलग ही भाव उनमें उत्पन्न हो गया था। तो इसलिए इनको क्या किया गया, हरण करवाया गया। इसलिए कृष्ण को हरण करा करके कुछ देर के लिए दूर फेंक दिया गया। दूसरा कारण ये है कि जब Nandotsava हुआ था, अभी दो तीन दिन से चल ही रहा था Nandotsava, आज तो छठवें दिन है, तो ब्रज के जितने भी लोग थे, अहिर जाति के थे, जो घोष जाति के थे, वो तो सब दर्शन कर गए थे, ब्राह्मण गण भी दर्शन कर गए थे, आसपास के जो भी और भी क्षत्रिय समाज के थे सब दर्शन कर, लेकिन जो अंत्यज जाति थी, भीलनी, पुलंदी, जो जनजातियां थी, जिनको नगर में प्रवेश नहीं होता है, उनको भी पता चल गया था कि कृष्ण का जन्म हो चुका है। उनके हृदय में भी लालसा थी कि हम भगवान का दर्शन करना चाहते हैं। तो चक्रवर्ती पाद ने ये अपनी टीकाओं में वर्णन किया है। तो उनके ऊपर कृपा करने के लिए भगवान पूतना के माध्यम से, क्योंकि जब पूतना उड़ रही थी, कृष्ण को ले जाकर के उड़ी, तो उस समय जितने भी अंत्यज जाति थी जो आसपास नगरों में रहती थी, वैसे नगर में नहीं रहती थी, नगर के आसपास रहती थी, उनको भी कृष्ण का दर्शन प्राप्त हो गया। तो उनके ऊपर कृपा करने के लिए भगवान ने पूतना को बुलाया कि भाई हमारे सभी भक्त हैं जो भील इत्यादि पुलंदी जन हैं, जो अंत्यज जाति के लोग हैं, उनके ऊपर भी मुझे कृपा करनी है, तो उनको भी दर्शन देना है। तो कैसे दर्शन देंगे? ऐसे दर्शन देंगे कि भगवान पूतना के ऊपर, पूतना के स्तन से लटके हुए जा रहे थे और सभी ने उनका दर्शन किया उन्मुक्त भाव से।
तो सभी के ऊपर भगवान ने इस प्रकार से कृपा की। जब पूतना संध्या बेला में यहाँ पर आई तो आई कैसे थी? उल्लू का रूप धर के, वो उल्लू जैसी रहती थी, है ना। तो उल्लू का रूप धर करके आई, दूर से ही देख रही है। सबसे पहले कोई व्यक्ति अगर चोरी करने आता है तो पहले घात लगाता है, देखता है कि क्या है, सिचुएशन क्या है। तो जब पूतना वहां पे आई तो वह ब्रज का अवलोकन करने लगी। उसने देखा कि ब्रज में तो बड़े मोटे मोटे पहरेदार हैं, उनके पास में जो धनुष बाण हैं वो नारायण शक्ति से अभिमंत्रित हैं, मैं इनका मुकाबला नहीं कर सकती हूँ। अगर मैं युद्ध करके अगर आगे बढ़ना चाहूँगी और कन्हैया का हरण करना चाहूँगी तो मैं इस प्रकार से बिल्कुल नहीं कर पाऊंगी। वो तो कामचारणी थी, तो वही बता रहे हैं कि सा खेचरी एक दो उपत्त पूतना नंद गोकुलम योषित्वा मायया आत्मानम प्राविशत कामचारिणी। कामचारिणी मतलब इच्छाधारी थी। प्राय जो असुर होते हैं उनमें यह विद्या पाई जाती है कि वो किसी का भी रूप धर सकते हैं, मनुष्य का, असुर का, देवताओं का, पशु पक्षियों का, किसी का भी। यद्यपि जो पूतना का जो मूल स्वरूप था वो उल्लू का था, उल्लू की थी वो, लेकिन जो बाकी उसका जो कामचारिणी होने के कारण उसने सोचा कि अगर मैं श्री जी जैसा, श्री जी अच्छा लक्ष्मी जी जैसा सुंदर रूप बनाऊंगी तो कोई मेरे ऊपर बिल्कुल भी शक नहीं करेगा, कोई मेरे ऊपर शंका नहीं करेगा कि ये कोई दुष्टा है। तो उसने क्या किया, अपनी योग शक्ति के माध्यम से कामचारिणी होने के नाते उसने क्या किया, अपने आप को बड़ा एक सुंदर युवती के रूप में वर्णन किया। अब यहाँ पे शुकदेव गोस्वामी उस सुंदर स्वरूप का वर्णन कर रहे हैं। सुंदर स्वरूप का वर्णन क्यों किया? यद्यपि कोई कह सकता है कि ये तो असुर है, राक्षसी है, बालकों को मारने वाली है, तो इसका इतना सुंदर स्वरूप वर्णन क्यों किया जा रहा है? क्योंकि लेकिन उसने क्या गोपी वेश धारण किया। यहाँ पे जो महिमा है वो ब्रजवासियों के वेश की है। हम जगह से आप चौदहवां अध्याय पढ़ें दसम स्कंद का, तो वहां ब्रह्मा जी भी स्तुति में कहते हैं कि जो महिमा है वो किसकी है? वेश की है। जैसे हम लोग जो तिलक धारण करते हैं और कंठी माला धारण करते हैं तो इसकी महिमा है, है ना। कई सारे जैसे विष्णु धर्मोत्तर पुराण में कई सारे ऐसे प्रसंग आते हैं कि किसी के माथे पे कोई व्यक्ति मरा और खुद कोई कौवा उसके ऊपर बीट कर गया और बीट का तिलक ऐसा हो गया जैसे कोई तिलक है। तो जब यद्यपि वो बहुत दुष्ट व्यक्ति था जो मरा था और उसको नरक जाना ही था, लेकिन जब नरक के यमदूत वो उसको लेने के लिए आए और उन्होंने उसके माथे पे तिलक का दर्शन किया तो कोई यमदूत उसको स्पर्श नहीं कर रहा था, क्योंकि वो अजामिल प्रसंग देख ही चुके थे।
कि अजामिल में उन्होंने खूब पिटाई खाई है ना, जितने भी दूत थे उनसे, विष्णु दूतों से, तो कोई उनको हाथ नहीं लगा रहा था। बाद में वह व्यक्ति वैकुंठ चला गया। तो एक तिलक की इतनी महिमा है। तो कई बार ऐसे लोग प्रश्न करते हैं कि तिलक क्यों लगाना चाहिए या कंठी माला क्यों धारण करना चाहिए। तो चूंकि ये वैष्णव वेश है, इसमें जो हमारी परंपरा है, तुलसी महारानी है, उनकी कृपा है, तो इसलिए इसको अवश्य धारण करना चाहिए। तो जब पूतना जब आई तो उसने कौन सा वेश धारण किया? उसने ब्रजवासियों का वेश धारण किया। जैसे ब्रज गोपिकाएं जिस रीति से वस्त्रों को धारण करती थी, उसी रीति से इसने भी क्या किया, उसी विधि से वस्त्रों को धारण किया। तो एक मातृभाव को प्रदर्शित कर रही है। यद्यपि उसके हृदय में कपटता थी, लेकिन बाहर से उसने जैसे यशोदा मैया वस्त्रों को धारण करती हैं, उसी प्रकार से उसने वस्त्रों को धारण किया। तो इसीलिए भगवान ने उसके ऊपर कृपा की और इसीलिए वो ब्रज में आ सकी। जब वह बड़ा सुंदर वेश धारण करके ब्रज में प्रवेश करती है तो सभी सबसे पहले जो बाहर के गोपगण थे, जो रक्षा में नियुक्त थे, वह उनका दर्शन करते हैं। वह आपस में चर्चा करते हैं कि अरे, इतनी सुंदर स्त्री तो हमने कभी नहीं देखी। हमें तो लगता है रंभा, उर्वशी, जितनी भी अप्सराएं हैं वो भी इसके सामने फीकी हैं। अगर आप गोपाल आनंद vrindavan चंपू पढ़ेंगे तो वहाँ बड़ा विस्तार से वर्णन किया हुआ है कवि कर्णपूर्ण ने कि एक एक उपमाएं दी हैं और जितनी भी अप्सराएं हैं उनके सौंदर्य की उपमा को पूतना के सौंदर्य से परास्त कर दिया है। बड़ा अच्छा वहाँ पे वर्णन किया है आनंद vrindavan चंपू में। अब देखिए, वर्णन करने को तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन समय की सीमा है तो सब कुछ <laughs> वर्णन नहीं कर सकते। लेकिन आप लोग विद्वान लोग हैं तो आनंद vrindavan चंपू के उस भाग में आप आनंद से उसको पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं कि किस प्रकार से वहाँ पे जब पूतना आई तो उन गोपों ने आपस में किस प्रकार से वर्णन किया। जब वह गो जब पूतना थोड़ा और आगे बढ़ी तो उन्होंने कई सारी जो ब्रजवासी गोपियां थी उन्होंने उसका दर्शन किया। वो आपस में चर्चा करने लगी कि अरे, ये तो लक्ष्मी जैसी लग रही है। पूतना ने उनकी कानों कान बातों को सुन लिया। उसने समझ लिया कि सभी लोग मुझे लक्ष्मी ही समझ रहे हैं। उसने बगल में एक सरोवर था, वहां से कमल भी तोड़ लिया और हाथ में घुमाने लगी, जैसे लक्ष्मी जी घुमाती हैं। और घुमाते घुमाते योग माया ने सीधा उसको कहाँ प्रेरित कर दिया, कहीं अन्य नहीं गई, अन्यत्र कहीं नहीं गई, सीधे नंद भवन में प्रवेश कर गई। नंद भवन में भी जो अम्बा के लंबा धाई हैं, दत्तक पत्रक इत्यादि जो दास दासी हैं, किसी ने भी उनको नहीं रोका और सीधे कहाँ पहुंच गई, सूतिका गृह में पहुंच गई, जहां पे यशोदा मैया कन्हैया के साथ में विराजमान हैं, रोहिणी जी भी हैं और अन्य सारी जो घर की दास दासियां हैं भगवान की और माता यशोदा की सेवा में वहां पहुंच गई। जैसे ही वहां पे पहुंचती है तो अपने चिर शत्रु भगवान कृष्ण को वहां पे देखती है। जैसे ही पहली दृष्टि में उसने देखा तो समझ गए कि हो ना हो मथुरा में जिस महान शक्ति के बारे में कि जो विष्णु है उनके बारे में मैंने सुना था, ये यही है। यद्यपि भगवान एक छोटे से शिशु के रूप में थे, लेकिन जैसे कोई व्यक्ति अग्नि है तो भली छोटी हो या बड़ी हो अपना प्रभाव तो दिखाती ही है। पूतना देख के ही समझ गई कि मेरा चिर शत्रु यही है, कंस का जो चिर शत्रु है वो यही है। अब अपना वात्सल्य भाव दिखाती हुई बालक के पास आती है और यशोदा मैया तो इसके सौंदर्य को देख करके एकदम अभिभूत हो जाती है और कहती हैं कि अरे ये कोई पार्वती है क्या, या रंभा है क्या, या स्वयं लक्ष्मी जी ही अपने पति को देखने के लिए यहाँ पे आ गई हैं क्या? सभी लोग बड़े आश्चर्य में पड़ गए। पूतना तो समझ गए कि यहाँ कोई अपने को रोकने टोकने वाला नहीं है। पूतना ने सीधा किसी से कुछ नहीं कहा और सीधे बोलती है यशोदा मैया से कि अरे इतना सुंदर बालक और ये तुमने ऐसे इसको पलने में रखा हुआ है, ऐसे इसको लिटा हुआ है, अरे ऐसा बालक तो गोदी में रखने लायक होता है। और उसने अक्क की न धक को सीधा गोदी में उस बालक को उठा लिया और उठा करके उछालने लगी, खिलाने लगी। बूढ़ी बूढ़ी गोपियां बोलती हैं कि अरे क्या कर रही हो, अभी अभी छह दिन का बालक है, कहीं हंसली पसली उतर गई तो क्या होगा। ये कहती है कि देखो तो मुझे अपना जो मातृभाव है वो मत सिखाओ, मैं जानती हूँ कि बच्चों को कैसा पालन करना है, और देखो तुम लोग कैसा इस बच्चे का पालन कर रही हो, इसके ओंठ तो देखो कैसे सूख गए हैं, पपड़ा गए हैं <laughs> कितनी देर से इसको दूध नहीं पिलाया है, चलो मैं अपना दूध इसको पिलाती हूँ, जो मेरा दूध पीता है वो चैन की नींद सोता है। इस प्रकार से बोलती भी जा रही है। अब जैसे ही कन्हैया के मुख में अपना स्तन देने लगी, अब कन्हैया विचार कर रहे हैं कि अब क्या करें भाई। तो सबसे पहले कृष्ण ने अपने नेत्रों को बंद कर लिया। आचार्यों ने विशेष रूप से वल्लभाचार्य चरण और श्री हरिसूरी जी, हरिसूरी जी ने बहुत सारे इसमें भाव प्रदर्शित किए हैं। अगर आप देखेंगे तो पंद्रह बीस भाव प्रदर्शित किए हैं। जो आप कृष्णा बुक भी पढ़ेंगे तो उसमें भी पंद्रह बीस भावों का वर्णन किया गया है, तो वो हरिसूरी टीका से ही है। हमने भी अपने ग्रंथ में हरिसूरी जी की टीका को भी वर्णन किया है और साथ में जो उल्लेख है उसका भी वर्णन किया है। तो हरिसूरी जी वहाँ पे बड़े विस्तार से कहते हैं, एक एक भाव को दिखाते हैं। सबसे पहले भगवान आंख इसलिए बंद कर लिए कि भगवान ने देखा कि देखो पूतना अविद्या है और जहाँ है कृष्ण वहाँ नहीं माया नहीं अधिकार, और मैं अगर अपने नेत्र खोले रखूंगा तो इसकी अविद्या सब नष्ट हो जाएगी, इसका जो वास्तविक स्वरूप है वो प्रकट हो जाएगा, यह उल्लू बन जाएगी, सभी जितनी मेरी माया है, जितनी माता है वो डर जाएंगी, तो मुझे अपने नेत्र बंद कर लेना चाहिए।
दूसरा विचार भगवान के मन में आया कि ये दुष्ट पूतना मुझे अपना विषैला दूध पिलाने के लिए आई है, विष देने के लिए आई है। अरे मैं तो दूध घी माखन खाने वाला हूँ, विष खाने वाला जो मेरा वैभव स्वरूप है वो तो शिव जी का है। तो मैं एक काम करता हूँ, नेत्र बंद करके शिव जी को आमंत्रित करता हूँ कि शिव जी आएं और अपना विष विष भाग ले जाएं। फिर भगवान ने विचार किया कि हाय, पहली बार क्या इस स्त्री को ही देखना पड़ेगा, कि इस दुष्टा को ही देखना पड़ेगा क्या? मैं अपने नेत्र बंद कर लेता हूँ। ऐसे उनको कई सारे भाव आए, आचार्यों ने बहुत सारे भावों का वर्णन किया है। जब इस प्रकार से अनेक भाव भगवान में आ गए, अंत में जब यह विषैला दूध, विषैला स्तन भगवान के मुख में देने लगी, तो भगवान तो पक्के ग्वारिया हैं, जन्म से ही ग्वारिया हैं। तो ग्वारिया जैसे क्या करता है, जब दूध दोहता है तो पहले थन को अच्छे से पोंछ देता है, फिर क्या करता है, एक दो धार इधर उधर जमीन में मारता है। देखा होगा आप लोगों ने जो गाय दोहते हैं। और फिर उसके बाद जो ताज़ा ताज़ा दूध रहता है वो कमोरी में या बाल्टी वगैरह में पात्र में लेता है। तो भगवान ने भी ऐसे ही किया कि पहले हाथों से क्या किया, उसके स्तनों को प्रपीड्य, पहले उसको पोंछ पोंछ दिया, दबाया, कुछ एक दो धार निकाल दी और फिर उसके बाद दूध पीने का प्रयास करने लगे। अब कहाँ तो यशोदा मैया का दूध है ना, यशोदा मैया के दूध की क्या तुलना, और वो तो परम पवित्र और परम स्वादु दूध है। और जो पूतना का दूध था वो कैसा था, कड़वा कड़वा था, विषैला था, और वो तो वैसे ही राक्षसी थी, तो उसके दूध का क्या कहना। अब बालक तो जानता है मीठा दूध अलग होता है और फीका दूध अलग होता है। तो जो मातृभाव में है माताएं वो समझते हैं कि किस प्रकार से जो छोटा बालक होता है, अगर फीका दूध होता है तो कैसे कोई बालक नहीं पीता है। तो इधर यशोदा मैया का दूध पी चुके हैं भगवान कृष्ण छह दिनों से, तो नित्य पुत्र हैं। जब पूतना का कड़वा कड़वा दूध पिया तो इनको लगा कि ये क्या है कड़वा कड़वा। तो भगवान क्रोध समन्विता रोष समन्वितम, कि भगवान ने क्रोध के साथ में क्या किया, उस दूध को पी डाला। क्रोध के साथ में क्यों पिया? क्योंकि उसमें से जो कुछ कड़वी कड़वी गंध भी आ रही थी, और भगवान जानते हैं कि अगर क्रोध के साथ में कुछ खाया पिया जाता है तो वह शरीर में नहीं लगता है। भगवान सोच रहे हैं मनी मन में कि यद्यपि मैंने जो कालकूट विष लगा हुआ था उसको पोंछ तो दिया है, फिर भी अगर कोई अणु परमाणु रह गया हो तो उसको अपन एक काम करते हैं, क्रोध से पिएंगे, क्रोध से पिएंगे तो शरीर में लगेगा नहीं। तो इसीलिए बोलते हैं कि प्राणे समम रोष समन्वितो अपवत।
तो पहले तो दूध पीने का प्रयास किया, जब दूध में स्वाद नहीं आया तो सीधे प्राण ही पी गए। तो इधर पूतना चूंकि छल से दूध पिलाना चाह रही थी, छल से दूध के बहाने से विष पिलाना चाह रही थी, तो भगवान ने भी क्या किया, दूध पीने के छल से उसके प्राणों को पी लिया, है ना। तो जैसे भगवान को क्या गया, छलियों से भी छलिया कहा गया, भगवान को कोई ठग नहीं सकता है, है ना। तो चूंकि पूतना एक कपटी बन करके आई थी, एक जैसे होता है ना कि सुंदर म्यान में कोई तीक्ष्ण तलवार हो, इसी प्रकार से पूतना भी वहां पे आई थी कि यथा उर्गम सुप्त बुद्धि रज्जुधि, जैसे कोई व्यक्ति एक सर्प को रस्सी की बुद्धि से उठा लेता है, इसी प्रकार से पूतना ने भी भगवान को उठा लिया था। लेकिन जब उठाया तो भगवान ने अपना विशेष स्वरूप कोई प्रकट नहीं किया, एक बालक के स्वरूप में ही रहे और बालक के स्वरूप से ही पूतना के प्राणों को पी लिया। जब पूतना के प्राणों को पी लिया तो पूतना को तो सारे जितने भी मर्म स्थान थे, अर्थात जो कमजोर स्थान थे शरीर के, कोमल अंग थे, वहां पे उसको अत्यंत वेदना होने लगी। तो सा मुंच मुंच अलम इति प्रभाषणी, वो तो कहने लगी अरे बेटा छोड़ दे, छोड़ दे, मुंच मुंच, छोड़ो छोड़ो। जब भगवान ने नहीं छोड़ा, अब भगवान कृष्ण या तो किसी को पकड़ते नहीं हैं और पकड़ लेते हैं तो फिर छोड़ते ही नहीं हैं। तो भगवान तो एकदम चुस्का लगाए जा रहे हैं और उसके प्राणों को पिए जा रहे हैं और वो बोल रही है अलम अलम, बहुत हो गया, बहुत हो गया, छोड़ रहे। इस प्रकार से बोलती जा रही थी। निष्पीड्य मानम अखिल जीव मरमणि, और उसके शरीर के तो ऐसा लग रहा था जैसे पूरा शरीर ही फटने वाला हो। जब किसी के शरीर से प्राण वायु निकलती है तो बहुत वेदना होती है। गरुड़ पुराण में वर्णन किया गया है कि अगर चालीस पचास हजार बिच्छू अगर किसी को एक साथ काटें तो मृत्यु के समय इतनी पीड़ा होती है। तो पूतना को भी मृत्यु के समय उसके सारे मर्म स्थान, जितने भी कोमल कोमल स्थान थे, वो सब एकदम उतना उसमें वेदना होने लगी। तो विवृत नेत्र चरणों भुजो मुहु, उसके नेत्र एकदम बड़े बड़े हो गए, विवृत चरणों भुजो मुहु प्रशस्तनम, हाथ पैर एकदम फटकारने लगे, छोड़ छोड़ छोड़। अब जैसे किसी की मृत्यु ही होने वाली हो तो कितना प्रयास करता है वह व्यक्ति। और छिप तो छिपती निरोधा, और उसका जो शरीर है वो मानो वहीं गिरने लगा, शरीर से एकदम पसीना टपटपाने लगा, शरीर एकदम लथपथ हो गया। बहुत प्रयास कर रही थी लेकिन कन्हैया तो उसको छोड़ ही नहीं रहे थे। तो तस्या स्वेन अति गंभीर रन्हसा साद्री महिर दोष चचाल सग्रहा। जब इसने चिल्लाना, जब हुआ क्या कि वहां से ये जैसे ही इसके हृदय में मर्म स्थानों में वेदना होने लगी तो पहले तो अंतरपुर जहाँ पे यशोदा मैया लेटी थी वहाँ से वह आंगन में आई, आंगन से पौर में आई, पौर से गलियारी में आई, गलियारी से जो gokul का बाहर का प्रदेश है वहाँ थोड़ा आई और वहाँ से सीधे उड़ने लगी। और उड़ने लगी तो उल्लू के रूप में उड़ी, क्योंकि अब इसका वास्तविक स्वरूप प्रकट हो गया था। वही बोल रहे हैं। और जब उसने चिल्लाना प्रारंभ किया तो उसकी चिल्लाहट से तो ऐसा लगा कि जैसे पूरी पृथ्वी, पूरी त्रिलोकी ही काट गई, कांप गई है। कि साद्री मही दोष चचाल सग्रहा, कि अद्रि अर्थात पर्वत, मही पृथ्वी और दो यानी आकाश, चचाल सग्रहा जितने भी नवग्रह मंडल हैं और अन्य तारा मंडल हैं या फिर स्वर्ग मंडल है या पृथ्वी पर जितने पर्वत हैं, सब के सब कांपने लगे। रसा दिशश्च प्रतिनेदरे जनहा पेतु छितो ब्रज निपात संख्या। लोगों को तो लगा, ऐसा लग रहा है जैसे इंद्र ने अपने वज्र का प्रयोग कर दिया है और वज्र यहाँ पर गिर गया हो, इतना भयंकर शब्द हुआ। अब सोचिए किसी का शरीर अगर छह कोस का हो तो व्यक्ति, अब सामान्य मनुष्य अगर अच्छे से चिल्लाते तो व्यक्ति डर जाता है, छह फुट का व्यक्ति, छह कोस का व्यक्ति क्या होता है? <laughs> अठारह किलोमीटर लंबा व्यक्ति, और वो व्यक्ति अगर चिल्लाएगा और वो भी राक्षस चिल्लाएगा तो क्या होगा। तो जितने भी ब्रजवासी थे सभी ब्रजवासियों को ऐसा लगा कि मानो हमारे तो कानों में एकदम वज्र की ध्वनि आ गई है। आपने देखा होगा जब बादल गड़गड़ाते हैं और भयंकर बिजली गिरती है तो कैसा भयंकर लगता है, तो ऐसा लोगों को लगा। जब पूतना घर छोड़ करके जा रही थी और उड़ने लगी तो गोपाल चंपू में बड़ा सुंदर वर्णन किया गया वहां पे। तो भगवान कृष्ण उसके स्तन से लटके हुए थे और भगवान कृष्ण एक हाथ से स्तन पकड़े हुए थे और नीचे उनके पैर लटक रहे थे। vrindavan के जो वृक्ष थे यानी gokul के जो वृक्ष थे उनको भगवान के चरणों का स्पर्श प्राप्त होता जा रहा था और उनके भगवान के चरणों के स्पर्श के कारण उनमें तुरंत तुरंत फूल और फल और सुंदर सुंदर पुष्प क्यारियां खिलती जा रही थी। बड़ा सुंदर दृश्य था। मतलब कुछ बड़े बड़े वृक्ष थे, उनको ये सौभाग्य प्राप्त हुआ। जो अंत्यज जातियां थीं उनको भी भगवान का दर्शन प्राप्त हो गया। जो बहादुर सी थोड़ी गोपियां थीं वो पहले तो यशोदा मैया ने जब देखा कि मेरा कन्हैया चला गया तो वो तो कुछ सोच ही नहीं पाई और वहीं पे अचेतन हो गई। कुछ जो थोड़ी साहसी गोपियां थीं वह यशो जो पूतना थी, पूतना जो उड़ी जा रही थी उनके पीछे पीछे कन्हैया को देख करके एकदम उन्हीं के उसी के पीछे पीछे दौड़ने लगी। योग माया ने विचार किया कि पूतना को gokul में कहीं नहीं गिरना चाहिए, क्योंकि अगर gokul में गिरेगी तो gokul का बहुत अधिक नाश हो जाएगा। छह कोस की थी, कहाँ गिरना चाहिए? बीच में एक मैदान भाग भी था, लेकिन वहां पे भी गैयाएं रहती थी। अगर वहां पे गिरेगी तो गैयाओं को चरने के लिए कोई भूमि नहीं मिलेगी।
योग माया ने विचार किया क्यों ना कंस का जो जो gokul का प्रांत था उसके बगल में ही मथुरा मंडल था और वहां पे ही छह कुश का कंस का बगीचा था। तो योग माया ने कहा कि यही ठीक है, क्योंकि ये जो कंस है इसी को हानि होनी चाहिए। और इन्होंने क्या किया कि कंस के, क्योंकि कंस दुष्ट था, वो बगीचे के जितने भी फूल फल आते थे वो सब दुष्टों के लिए, असुरों के लिए प्रयोग होते थे, भगवत सेवा में तो उपयोग होते नहीं थे। तो योग माया ने विचार किया कि क्यों नहीं कंस को ही कंस के उससे मात दे दी जाए। तो जो पूतना थी उसको कहाँ गिरा दिया गया? पूतना के शरीर को कंस के उस पर गिरा दिया गया। यद्यपि पूतना का देह तो पहले ही मृत हो चुका था, लेकिन योग माया ने गिरने नहीं दिया। योग माया अपनी शक्ति से उसको टांगे रही। कब तक टांगे रही? जब तक कि सही स्थान नहीं आया। और जब पूतना गिरी तो भगवान उसके उनके ऊपर आ गए। अभी भगवान नीचे थे, लटक रहे थे, लेकिन जब वो गिरी तो फिर वो पलट गई और पलट करने के बाद भगवान उसके ऊपर आ गए। जो बहादुर गोपियां थीं, जो साहसी गोपियां थीं, दौड़ती जा रही थीं, और जैसे ही उसके पास में आई पूतना के पास में, तो पूतना के जटाओं को, जो उसके केस थे, उनको पकड़ करके ऊपर चढ़ी और भगवान को बचा करके आराम से यशोदा मैया के पास में ले आई। उन सभी गोपियों ने देखा, जब मतलब उनको डर तो लग रहा था, देखो इतना बड़ा शरीर कोई देखेगा तो कोई भी व्यक्ति डरेगा कि जैसे srimad bhagavatam में वर्णन किया गया है कि उसके हाथ पैरों को देख के तो ऐसे लग रहा था जैसे बड़े बड़े पुल हैं, उसके पेट को देख के ऐसा लग रहा था जैसे सूखा हुआ तालाब है, आंख को देख के लग रहा था कोई कुआं है। आप सोचिए कोई व्यक्ति बारह अठारह किलोमीटर का व्यक्ति होगा तो उसका शरीर कैसा लगेगा। उसके जो स्तन थे वो ऐसे लग रहे थे जैसे बड़े बड़े पर्वत हों। तो गोपियां, लेकिन फिर भी चूंकि कृष्ण से प्रेम था, उन गोपिकाओं को कृष्ण से प्रेम था, इसलिए उनको भय नहीं लगा। कृष्ण को उठाया और बिना पीछे देखे ही नंद भवन की ओर दौड़ लगा दी उन्होंने। और नंद भवन की ओर दौड़ लगा करके फिर उन्होंने पीछे नहीं, सीधे यशोदा मैया की गोद में उनको रख दिया। इस बीच में खैर बहुत सारी चीज़ें, घटनाएं हुई। अगर आप गोपाल चंपू विस्तार से पढ़ेंगे तो वहाँ प्राप्त होता है कि किस प्रकार से यशोदा मैया की दशा हो रही थी। बीच बीच में उनको होश आता था, वो ढूंढती थी कि मेरा कन्हैया कहाँ है, मेरा लाला कहाँ है। गोपियाँ उनको चेत प्रदान करती थी कि चिंता मत करिए, अभी गोपियाँ लेने गई हैं, अभी आ जाएगा, अभी आ जाएगा। यशोदा मैया बहुत विलाप करती हैं। फिर किसी तरीके से जब कन्हैया वापस आ जाते हैं तो यशोदा मैया तो अचेतन ही थी। यशोदा मैया को बोलती हैं कि मैया मैया उठो, तुम्हारा लाला आ चुका है। लेकिन यशोदा मैया तो चेतना ही नहीं आती। तो जब उन्होंने कन्हैया को मैया की गोदी में ही रख दिया, तब जाके यशोदा मैया को चेतना आती है।
जैसे ही बालक को यशोदा मैया की गोद में रखा, यशोदा मैया को चेतना आई। सभी लोग कहने लगे कि अरे ये तो राक्षसी के पास में होकर के आया है, इसको कुछ हो तो नहीं गया है। बूढ़ी बूढ़ी गोपियां बोलती हैं कि एक काम करो, इसको पहले दूध पिलाओ। अगर बालक आंचल दाबते हुए दूध पीता होगा मतलब पूर्ण स्वस्थ है। सबसे पहले यशोदा मैया का स्तनपान कराया गया। दुग्धपान करने आने के बाद गोपियों ने देखा कि जब भगवान चुसुर चुसुर करके दूध पिए जा रहे हैं तो हाँ बालक सही है, बालक को कुछ नहीं हुआ है, स्वस्थ है। फिर गोपियों को याद आया कि ये तो राक्षसी के पास में होके आया है, तो इसकी रक्षा करनी चाहिए। तो सबसे पहले इन्होंने क्या किया, भगवान के नामों से रक्षा की। सबसे पहले गोपूंछ, जैसे कि चक्रवर्ती पाद ने वर्णन किया है, इसमें गोपूंछ का तो इसमें भी किया है कि गोमूत्र स्नापित्वा पुनर्गोरोजसा अबरकम, नहीं पहले आया है कि रक्षाम विधतरे सम्यक गोपुच्छ भ्रमण आदि भी। तो जो नज़र उतारने के तरीके होते हैं कि गाय की पूंछ फिरा दो, या राई के दाने रहते हैं उनको छटका दो, या मिर्ची जला दो, जो भी अनेक अनेक प्रकार के तरीके होते हैं वो सारे, तो आदि शब्द में सभी आ गए। srimad bhagavatam में केवल गोपुच्छ आदि भी लिखा है। फिर इसके बाद इन्होंने क्या किया, गोमूत्र से ही स्नान करा दिया, क्योंकि अब जैसे राक्षसी के हैं बड़े नाखून हो सकते हैं, कहीं नाखून लग गया हो तो टिटनेस हो जाएगा <laughs> तो गोमूत्र से स्नान कराना चाहिए। तो इन लोगों ने गोमूत्र से स्नान किया। या फिर जो द्वादश तिलक होते हैं तो भगवान के ही भगवान के नामों से रक्षा की। तो गोरोज का जो तिलक है, गाय के गोबर का तिलक है, वह उसके उनके शरीर पर लगाया गया। और फिर भगवान के ही नामों से, जैसे यहाँ पे 22, 23, 24, 25, 26 इस श्लोकों में बताया गया है कि, कि भगवान के नामों से ही उनकी रक्षा की जा रही है। तो अव्याजादो अंग्रही मणिमान तव जानवर था, कि जितने भी आपके नाम हैं उन सभी नामों से भगवान के अंदर बाहर जो जितने भी श्रीअंग हैं उनकी रक्षा विधान की गई। और रक्षा विधान करने के उपरांत फिर जब सब इन लोगों को परम संतुष्टि हो गई, इतने में यशोदा मैया को स्मरण आया कि अरे बलराम कहाँ है, बलराम को तो कुछ नहीं हो गया क्या? गोपाल चंपू में वर्णन आता है। तो रोहिणी जी, यशोदा मैया खुद ही उठ के जाने लगी। तो रोहिणी जी ने उनको रोका कि आप मत जाइए, मैं देखती हूँ। रोहिणी जी जब जिस कक्ष में बलराम जी थे तो वो तो अपने आनंद में ही थे, कोई दिक्कत नहीं। दोनों बालकों को एक साथ रखा गया और एक साथ रखने के उपरांत फिर वहाँ पे क्या हुआ, आनंद से जब देखा कि दोनों बालक स्वस्थ हैं, सभी लोग आनंदित हुए। इतने में नंद बाबा क्या करते हैं, जब आहिर, क्योंकि नंद बाबा को तो पता चल गया था कि वसुदेव जी ने बता दिया कि यहाँ पे उत्पात हो सकते हैं, जब इनको पता चल गया था कि उत्पात हो सकते हैं तो नंद बाबा बड़ी तेजी से आ रहे थे। जब नंद बाबा ब्रज के एकदम पास में आ गए gokul में, तो उनको बड़ा ऊंचा सा टीला सा दिखा कि बोले ये क्या है? बोले हम कहीं दूसरी जगह आ गए क्या? क्योंकि पूतना के देह को देखा गया, क्योंकि जब वो गए थे जब तो ऐसा कुछ था नहीं, संध्या बेला थी। तो उन्होंने कहा कि हम कहीं दूसरे गांव में तो नहीं आ गए, कहीं भूत पिशाचनी ने हमें भ्रमित तो नहीं कर दिया। कई बार होता है ना, मार्ग में आप जा रहे हैं तो जो भूत पिशाच रहते हैं वो भ्रमित कर देते हैं, आप मार्ग भूल जाते हैं, यहाँ की जगह वहाँ चले जाते हैं। तो कई प्रकार की शंकाएं होती हैं। कहीं इंद्र ने किसी वज्र से किसी पर्वत को तो नहीं गिरा दिया। इंद्र का जैसे कहते हैं कि पंख काट दिए थे पर्वतों के, तो पर्वत पहले उड़ा करते थे और कहीं पे भी बैठ जाते थे। तो इंद्र ने अपने वज्र से किसी पर्वत के पंख तो नहीं काट दिए जो यहाँ पे पर्वत आ गया है। इस प्रकार से कई सारी विचार करने लगे। क्या कह रहे? तो इंद्र ने किसी पर्वत को तो नहीं काट दिया है। फिर इसके बाद इस प्रकार से कई प्रकार विचार किए। जब थोड़ा और निकट में आए तो उनको समझ में आया कि नहीं नहीं, ये तो कोई राक्षसी है। इतने में उपनंद गोप इत्यादि जो रहते हैं वो क्या करते हैं, इनके निकट आते हैं और पूरा जो वृत्तांत होता है, कैसे पूतना आई, क्या हुआ ब्रज में, कैसे कृष्ण का हरण हो गया था, फिर कैसे वापस कृष्ण मिले, सारी घटना मनवाई। फिर अभिनंद गोप और उपनंद गोप बोलते हैं कि हमें एक काम करना चाहिए कि बलिष्ठ बलिष्ठ गोपों से, गोपों से मतलब जो चर्मकार हैं, क्योंकि गोप लोग तो ये कार्य नहीं करेंगे, तो जो चर्मकार हैं वो पूतना के देह को काटें और उसको बड़े बड़े लकड़ों के माध्यम से, लट्ठों के माध्यम से जला देना चाहिए। तो उन लोगों ने पूतना के देह को जला दिया। जब पूतना के देह को जला गया तो उसमें अगरू सरीके की क्या आई, सुगंध आती है। श्री आनंद vrindavan चंपू में वर्णन किया गया कि उस धुएं से जो मेघ भी बने और वो मेघ जहां जहां जाके बरसे वहां वहां भी सुगंध आई। <laughs> जब ये लोग जला करके नंद बाबा अपने अभिनंद गोप और उपनंद गोप जितने ब्रजवासी हैं पूतना के देह को जला करके नंद भवन में जाने लगते हैं तो इनको बड़ी दिव्य सुगंध आती है। ये उत्प्रेक्षा करते हैं कि ये सुगंध कहाँ से आ रही है, कि बलि महाराज को यज्ञ कर रहे हैं क्या, क्या फिर इंद्र आकाश में कुछ यज्ञ कर रहे हैं क्या, या अन्य लोग कहीं और यज्ञ कर रहे हैं क्या। इस प्रकार की उत्प्रेक्षा करते हैं, कल्पना करते हैं। नंद बाबा भवन में पहुंचते हैं। जब कृष्ण को एकदम सही सलामत देखते हैं, आनंद पूर्वक देखते हैं, तब जाकर उनको कुछ चैन आता है। और इसके बाद से फिर लोगों ने सोचा कि ये हो ना हो नंद बाबा ने जो इतना पुण्य प्रताप किया, इतना दान किया, ये उसका ही प्रभाव है कि पूतना आई तो सही, लेकिन ना जाने कैसे अपने आप ही मर गई। और उनको थोड़ी मालूम है कि कृष्ण ने मारा है। वो लोग तो यही कल्पना कर रहे हैं कि अपने आप ही मर गई है। तो इस प्रकार से इस स्थान पे ये पूतना का वध का प्रारंभ होता है। जो पूतना थी वो कौन थी आप जानते ही हैं। पूतना का पिछला जन्म कहा गया है कि जो बलि महाराज हैं, बलि महाराज की एक पुत्री थी, क्या नाम था?
नहीं नहीं, विंध्य, रत्नावली। तो रत्नावली नाम की जो पुत्री थी, जब भगवान वामन देव आए थे तो वामन देव के सौंदर्य को देखकर बड़ी अभिभूत हो गई थी और वो सोचने लगी अगर ऐसा सुंदर मेरा पुत्र होता तो कितना अच्छा होता। लेकिन जब भगवान वामन ने क्या किया, पूरी संपदा को हरण कर लिया और बलि महाराज को बांधने लगे, तो उसके हृदय में द्वेष आ गया कि मैं तो इसको अपने स्तन में विष लगा करके मार दूंगी। तो भगवान ने कहा तुम मुझे मार तो नहीं सकोगी, लेकिन तुम्हारी जो इच्छा हुई है कि स्तन में विष लगा के मुझे पान कराओगे, ये अवश्य कर सकोगे तुम। तो इसीलिए पूतना का देह इसको प्राप्त हुआ। अब पूतना की महिमा में यहाँ पे कई सारे श्लोक हैं, जैसे कि तृतीय स्कंद में आता है अहो विकियम स्तन कालकूटम जिघांसया अन्यत साधु भी। तो कहते हैं कि ये पूतना की जो मर्मता है या फिर कहें भगवान की कृपालुता है, ये पूतना वध में सबसे ज्यादा प्रदर्शित होती है कि भगवान ने उस पूतना को जो जिघांसया, जो मारने की इच्छा से आई थी, उसको भी लेभे गति धातृचिताम। यहाँ पे क्या शब्द प्रयोग किया गया है, धात्री उचिताम, अर्थात धात्रिउचित। जैसे हम बोलें कि हमारा राजोचित सम्मान हुआ, इसका अर्थ मतलब क्या हुआ, हमें राजा नहीं बनाया गया, लेकिन राजाओं को जैसा सम्मान मिलता है वैसा सम्मान प्राप्त हुआ। तो पूतना का भी यही था, उसको धात्रिउचित यानी धाय नहीं बनाया गया, क्योंकि जो व्यक्ति द्वेष भाव से आया है उसको नंद भवन में सेवा प्राप्त नहीं होगी, वो बहिर्मंडल में रहेगा, वो गोलोक के बहिर्मंडल में रहेगा, भगवान की सारी लीला का दर्शन करेगा, लेकिन भगवान की लीला में उसको सहयोग प्राप्त नहीं होगा। ठीक है ना, तो यही यहाँ पे दर्शाया गया। तो लेकिन भगवान की कृपालुता अवश्य इसमें दिखाई गई कि जो व्यक्ति मारने के लिए आया, चूंकि भगवान का अंग संग प्राप्त हुआ, भगवान के चरणों का स्पर्श, मुख का स्पर्श, हाथों का स्पर्श, सब कुछ पूतना को प्राप्त हुआ, तो इसलिए उसको गोलोक की प्राप्ति हुई। और गोलोक में कहाँ प्राप्ति हुई, चक्रवर्ती पाद ने वर्णन किया है बहिर्मंडल में, है ना। बहिर्मंडल अर्थात गोलोक का एक अंतर्मंडल है जहाँ ब्रजवासी लोग रहते हैं, बहिर्मंडल जहाँ पे भील और पुलिंदगण, जिनका कभी कभी जैसे अपन ने देखा है कि फल विक्रेता करने वाले, जो फल बेचने वाली है भगवान के पास आती है, तो वो पुलंदी जन रहते, तो कभी कभी ये ब्रज में आते हैं कुछ सेवार्थ, कुछ सेवा करने के लिए, लेकिन ब्रज में रहते नहीं हैं, लेकिन भगवान का उनको भी दर्शन प्राप्त होता रहता है, ये कहने की बात है। तो इस प्रकार से सुखदेव गोस्वामी ने अंत में बताया है कि शृणुयात श्रद्धया मर्त्यो गोविंद लभते रतिम। अगर कोई व्यक्ति इस पूतना मोक्ष की कथा को सुनता है तो क्या प्राप्त हो सकता है उसको? गोविंदे लभते रतिम, भगवान श्री कृष्ण में, गोविंद में रति प्राप्त होती है। तो आप सभी को रति प्राप्त हो जाएगी, आशा करते हैं। Hare Krishna.
तो अभी तो समय की पाबंदी है, लेकिन आप लोग भगवान की कृपा से, आप लोगों के आशीर्वाद से और स्नेह से बलराम पूर्णिमा को ग्रंथ आ रहा है gokul लीला के नाम से, भगवान कृष्ण की मधुर मधुर बाल लीलाएं। तो जो लोग पूरी लीलाओं को समग्र रूप से पढ़ना चाहते हैं, तो चूंकि उसमें अभी तो हमने बहुत संक्षेप से ही कही है, लेकिन अगर आप उसमें पढ़ेंगे तो एक एक प्रसंग आपको, जैसे पूतना वाला है, करीब पचास पेजों में वो प्रसंग है, मतलब क्योंकि सभी ग्रंथों से लिया गया है, गोपाल चंपू की भी सारी बातें हैं, आनंद vrindavan चंपू के हैं, और एक एक पात्र के, जैसे यशोदा मैया हैं या नंद बाबा हैं या कन्हैया हैं या गोपियां हैं, उनके एक एक भावों को बहुत विस्तार से और सारे बड़े ही विस्तार रूप से उनको दर्शाया गया है। तो अगर जो भी व्यक्ति भगवान की लीलाओं को समग्र रूप से जानना चाहता है, विशेष रूप से बाल लीलाओं को, तो उस ग्रंथ के माध्यम से आप जान करके अपने आप को कृष्ण भावना भावित कर सकते हैं, जो हमारा उद्देश्य है। तो भगवान की प्रेरणा से और आप सभी के आशीर्वाद से वो दिव्य ग्रंथ संकलित हुआ है, जिसमें सभी आचार्यों की वाणी, अपने गौड़ी वैष्णवों में भी श्री सुखदेव गोस्वामी की वाणी है, भागवत का ग्रंथ है, साथ में गर्ग संहिता है, साथ में आनंद vrindavan चंपू, गोपाल चंपू जीव गोस्वामी पाद का, और सूरदास जी ने भी बहुत सारे बाल लीलाओं, क्योंकि सूरदास जी ने बाल लीलाओं को जैसा प्रकाशन किया है संभवतः वैसा बहुत कम ही लोगों ने किया है, तो उनका भी बहुत अधिक समावेश है उस ग्रंथ में। और भी अन्य पुराणों के, विष्णु पुराण, हरिवंश पुराण, पद्म पुराण और पद्यावली इत्यादि के जो प्रसंग है, कृष्ण कर्णामृत में भी भगवान की बाल लीलाओं के बहुत सारे प्रसंग हैं, उनको भी उसमें संकलित किया है। तो ऐसे सोलह ग्रंथों से वह क्रम में वह ग्रंथ प्रस्तुत किया गया है, बड़ा दिव्य ग्रंथ हुआ है। तो आप सभी से निवेदन है कि आप उसको अवश्य एक बार पढ़ें, क्योंकि एक बार पढ़ेंगे तो फिर बार बार पढ़ने की इच्छा अपने आप ही हो जाएगी, है ना। जैसे रसगुल्ला है, एक बार खिलाया जाता है तो व्यक्ति अपने आप ही बार मांग मांगता है, उसको बार बार कहना नहीं पड़ता कि <laughs> आपको चाहिए है या नहीं चाहिए। तो एक बार पढ़ेंगे तो अपने आप ही आपको आनंद मिल जाएगा। चलिए, समय बहुत हो चुका है, क्षमा चाहते हैं। हरे कृष्णा। ग्रंथराज srimad bhagavatam की, नंद के लाला की, कृष्ण जन पूतना उद्धार लीला की। हरे कृष्ण।